अच्छा, तो कल के सेशन के अंदर हमने मॉडल्स तक डिस्कशन कर ली थी कि Shopify के अंदर क्या-क्या मॉडल्स होते हैं। वैसे तो तीन ही मॉडल्स हैं इसके अंदर, लेकिन हमने एक सेमी पीएल जो है वो खुद से ही जब हमने चीज़ें देखी हैं कि लोग ये भी जो एक मॉडल है इसको भी फॉलो कर रहे हैं कि टाइप ऑफ सेमी पीएल वो लोग लेके चल रहे हैं, ठीक है। अब ज़ाहिर सी बात है इस सेशन के अंदर हमने आपको इंटरनेशनल से रिलेटेड चीज़ें भी बतानी है, तो मोस्टली लोगों का जो इंटरेस्ट होगा वो UAE की तरफ होगा। अब UAE की market as compare to Pakistan इतनी इजी नहीं है, ठीक है। लाइक अगर कोई बंदा सोचता है कि यार मैं UAE में जाके काम कर लूँ तो इतना कोई इजी काम नहीं है UAE के अंदर काम करना। रीज़न उसकी ये है कि जब आप आबादी को कंपेयर करते हैं पाकिस्तान की और UAE की, तो आपको बहुत ज़्यादा ह्यूज डिफरेंस जो है वो देखने को मिलता है। अभी भी अगर आप यूट्यूब पे सॉरी गूगल के ऊपर जाके सर्च करें और यहाँ पे लिखें टोटल पॉपुलेशन ऑफ, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टोटल पॉपुलेशन ऑफ UAE, ठीक है। अभी यहाँ पे 2022 के सर्वे के मुताबिक यहाँ पे इस वक्त पॉपुलेशन आ रही है 9.4 मिलियन। अब तक अगर 2023 और 2024 का उस लमसम डेटा अगर मिलाया जाए तो मेरे ख्याल से ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो सवा करोड़ होगी होगी। सवा करोड़ में से जो एक समझ रखने वाला जो बायर है, लाइक जो कि ऑनलाइन शॉपिंग करना पसंद करेगा, ठीक है, वो कितना होगा ज़्यादा से ज़्यादा मेरे ख्याल से आ, हद मार के 20 लाख 30 लाख, ये भी मैं ज़्यादा बता रहा हूँ, बहुत कम बायर है। पाकिस्तान की आबादी 30 करोड़ आराम से टप गई होगी इस वक्त तक, ठीक है। अब उसके अंदर अब आप देख लें कि पोटेंशियल बायर अगर स्मार्टफोन्स के हवाले से बात की जाए, सिर्फ पाकिस्तान के अंदर 26% इस वक्त स्मार्टफोन यूज़र है, ठीक है। <clears throat> एक सेकेंड, आप लोगों को स्क्रीन क्लियर आ रही है ना?
जी जी राफी भाई क्लियर है।
जी राहुल भाई क्लियर है।
चलें हो गया। अस्सलाम वालेकुम मुर्तज़ा, क्या हाल है आपके? आ, कल वाला सेशन आपने गो थ्रू कर लिया था? मेरे ख्याल से शायद कर लिया होगा इन्होंने। तो होपफुली आपको स्क्रीन जो है वो स्क्रीन आप लोग आपको क्लियर आ रही है?
वालेकुम सलाम सर।
जी जी आ रही।
चलें ठीक है, तो हम वापस कंटिन्यू करते हैं। अगर आप में से किसी का कोई क्वेश्चन हो तो आप हैंड रेज कर सकते हैं इसके अंदर। अच्छा, तो Pakistan का जो अ, मैं बात कर रहा था सर्वे के मुताबिक Pakistan के अंदर इस वक्त जो स्मार्टफोन यूज़र है वो सिर्फ 26% है ऑफ टोटल पॉपुलेशन। 26% में से समझ बूझ रखने वाला कितना यूज़र होगा? अगर यूं कह लें कि 26% का भी अगर निकाला जाए मेरे ख्याल से 10% होगा या 12% होगा हद से ज़्यादा। तो अब आप उसको पूरा कंपेयर करें Pakistan की टोटल आबादी के साथ, मतलब कि Pakistan के अंदर अब भी इस चीज़ का पोटेंशियल आना है, ठीक है। अब ये कुछ भी नहीं है, आप जो E-commerce का बूम देख रहे हैं Pakistan के अंदर, आप कहते हैं कि शायद मार्केट सैचुरेट होगी, अभी कुछ भी नहीं है Pakistan के अंदर। हमारे पास मल्टीपल ब्रांड्स के ऊपर हम काम कर रहे होते हैं तो हमें पता है कि भाई अभी कितना मार्केट गैप है इसके अंदर, ठीक है। तो इस वक्त सबसे ईजी मार्केट जो है वो Pakistan की है, ठीक है। UAE का हम आपको बताएंगे ज़रूर, लेकिन स्टार्ट Pakistan से लेना है। जो UAE बैठे हैं, UAE में करना चाह रहे हैं, उनके लिए कोई मसले मसाइल वाली बात नहीं है, वो UAE से स्टार्ट ले सकते हैं। अब प्रोस क्या है UAE की dropshipping के, लाइक आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है। जी पूछिए उबैद।
ए, राफे भाई, हम इसके साथ साथ UAE पे भी काम कर सकते हैं?
हम्म। जी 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 कर सकते हैं, जी जी करेंगे, जाहिर सी बात है।
करेंगे?
आपको UAE के लिए कंपेन्स आपके सामने चला के दिखाई जाएंगी। लाइक UAE इतना कोई इजी नहीं है जितना आप समझ रहे हैं, लेकिन आपको बताया जरूर जाएगा इसके अंदर, ठीक है। उस हवाले से आप बेफिक्र रहें, ठीक है।
जी, समझ गया, जी, जी।
अब UAE की जो एक dropshipping का बूम आज से यूं कह लें कि साल पहले जो है वो आया है, जब से Pakistan के अंदर एक मोस्ट कॉमन नेम जम्बील जम्बील जम्बील, ठीक है। जम्बील का आप लोगों ने शायद मोस्टली नेम सुना होगा क्योंकि उन्होंने अपनी प्रमोशन जो है वो इसी टाइप से की है। तो जम्बील तो अब आया ना जाके, उससे पहले भी जो है वो बहुत ज़्यादा प्लेटफॉर्म जो है वो इस मॉडल के ऊपर काम कर रहे थे, ठीक है। जस्ट अ सेकेंड, एक सेकेंड, स्क्रीन आ रही है क्लियर?
जी आ रही है।
ओके अच्छा, <clears throat> उससे पहले भी आ, कुछ ऐसे हिडन सप्लायर्स थे जो कि काम कर रहे थे और स्टिल वो काम कर रहे हैं और वो जम्बील को बददुआएं देते हैं इस वक्त कि भाई जम्बील क्यों आया, इसने सारा बेड़ा गर्क कर दिया मार्केट का। क्योंकि अब देखें जैसे जैसे पाकिस्तानी मार्केट के अंदर अवेयरनेस बढ़ती जा रही है, लोग क्या कह रहे हैं, UAE की मार्केट की तरफ जा रहे हैं। अब जिनको Pakistan के अंदर जिन बच्चों ने काम ही नहीं किया, वो बंदा UAE में जब स्टेप इन कर रहा है तो वो हम जैसे प्रोफेशनल जो वहाँ पे काम कर रहे हैं उनका वो आ, उनके लिए मसले मसाइल क्रिएट कर रहा है। किस तरीके से वो ये कि अब फॉर एग्जांपल हम एक प्रोडक्ट वहाँ पे सौ दिरहम की बेच रहे हैं, अब एक बंदा आएगा जम्बील के ऊपर वो प्रोडक्ट देखेगा कि यार ये बीस तीस दिरहम की यहाँ पे लिस्टेड है, मैं इसको साठ सत्तर दिरहम का बेच लूँ। अब उसको प्रॉपर तरीके से प्रॉफिट कैलकुलेट करना ही नहीं आएगा। स्टार्टिंग के अंदर होगा क्या कि वो हमारा कॉम्पिटिशन कम प्राइस के ऊपर ले आएगा, लोग उसकी तरफ जाना स्टार्ट हो जाएंगे। फिर इन द एंड जब वो नुकसान करेगा तब उसको तब उसका तब उसको याद आएगा कि यार ये तो मैंने गलत कर दिया, मैं तो नुकसान के अंदर चला गया हूँ, ठीक है।
अब अपॉर्चुनिटी है आपके पास, आप को सप्लायर्स और भी दिए जाएंगे, ठीक है, जिसके थ्रू आप उसमें कर सकते हैं। आपके पास कोई इन्वेंट्री की हसल नहीं है, कोई बंदा UAE में बैठा है और वो इन्वेंट्री वगैरह मैनेज करना चाहता है तो वो कर सकता है, लेकिन dropshipping के अंदर आपके पास कोई इसकी हसल नहीं है, आप विदाउट इन्वेंट्री जो है वो काम कर सकते हैं। लॉजिस्टिक हैंडलिंग नहीं है आपके पास, जैसे Pakistan के अंदर आपने कोरियर का सर खाना होता है, हाँ भी बार बार बंदे से पूछ रहे हो कि हाँ भी पार्सल ले ले, राइडर का सर खा रहे हो कि भाई पार्सल पहुंचा दे, फिर उसके बाद जब वापस आ रहा है पार्सल तो रीअटेम्प्ट कर रहे हो, तो वो बड़े मसले मसाइल होते हैं आपके लिए, ठीक है। लेकिन UAE के अंदर ये चीज़ नहीं है, अनलेस अनलेस आप जब सारा काम खुद ना कर रहे हो, ठीक है। जब आप सारी मैनेजमेंट खुद कर रहे होंगे, UAE में बैठे हैं और आपने अपनी कंपनी खोली हुई है और अपना ही आपने कोरियर अकाउंट्स खोले हुए हैं और उसी के थ्रू आप कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है फिर वही वाली मैनेजमेंट आपको Pakistan वाली देखने को मिल जाएगी, लेकिन कम होगी, ठीक है। इन्वेस्टमेंट आप एज लो एज ढाई लाख तीन लाख से जो है वो स्टार्ट ले सकते हैं इसके अंदर। अब इसके अंदर यूं कह लें कि ढाई लाख हमने इसलिए ये लिखा हुआ है क्योंकि देखें जब आप UAE की मार्केट के अंदर जा रहे हैं तो वहाँ पे एक प्रोडक्ट की टेस्टिंग आपकी ढाई सौ से तीन सौ दिरहम के अंदर हो रही है। आप कन्वर्जन लगा लें, गूगल से कन्वर्ट कर लें तो आपके सामने खुद अमाउंट आ जाएगी कि इतनी प्राइस के अंदर एक मिनिमम से मिनिमम प्रोडक्ट जो है वो टेस्ट होगी। टाइम मैनेजमेंट नहीं है, लाइक आपने ऐड लगानी है सिंपल, आपके पास ऑर्डर आ रहा है, आपने वन क्लिक के ऊपर जिस भी सप्लायर के साथ आप काम कर रहे हैं, बेशक शीट के ऊपर काम कर रहे हैं, तो वो कोई इतना मुश्किल काम नहीं होता। हार्डली आपके फाइव टू टेन मिनट्स लगते हैं बस, ठीक है। कोई एडवांस पेमेंट वाला चक्कर नहीं है वहाँ पे कि भाई आपने किसी सप्लायर को एडवांस पेमेंट देनी है। जाहिर सी बात है जम्बील हो गया या अरेबिया dropshipping हो गया और भी मल्टीपल सप्लायर्स जो हैं वो वहाँ पे बैठे हैं, उनके थ्रू जब आप प्रोडक्ट भिजवा रहे हैं आपने उनको एक रुपया नहीं पे करना, ठीक है। आपका जो भी सारा काम होगा वो उनके बिहाफ पे हो रहा होगा। लाइक जब वो ऑर्डर डिलीवर करेंगे उसके बाद जो उसकी पेमेंट आएगी उसमें से अपना प्रॉफिट, अपना जो प्रोडक्ट की प्राइसिंग है और उसके साथ साथ अपनी शिपिंग प्राइस है वो रख के बाकी जो पैसे हैं वो आपके अकाउंट के अंदर जो भी उनका पेमेंट साइकिल होगा उस हिसाब से वो आपको ट्रांसफर कर देंगे। कोई और उसके बाद अगर मैं कॉन्स की बात करूं इसके अंदर, ठीक है, इसके अंदर जो सबसे बड़ा आपका रिस्क फैक्टर होगा वो होगा आपका एड स्पेंड, ठीक है। एड स्पेंड से मुराद ये कि आपने जो टिकटॉक की एडवर्टाइजमेंट के ऊपर, फेसबुक की एडवर्टाइजमेंट के ऊपर जो आप पैसा लगाएंगे वो आपका ज़ाया हो सकता है, क्योंकि आपको बताया कि आपकी कोई लॉजिस्टिक हैंडलिंग नहीं है, कुछ भी नहीं है, आपने वहाँ पे पैसा लगाना ही नहीं है। आपने एक प्रोडक्ट टेस्ट करनी है, प्रोडक्ट आपको बताया कि पंद्रह से पच्चीस हज़ार रुपये के अंदर एक प्रोडक्ट टेस्ट हो रही है, उसके ऊपर जो है वो आपका पैसा लग रहा है। अब वो प्रोडक्ट सक्सेसफुल नहीं होती, वो प्रोडक्ट ठप हो जाती है आपकी, तो वो पैसा आपका ज़ाया है। फिर आप नई प्रोडक्ट के ऊपर मूव ऑन करोगे। अब जाहिर सी बात है आप नेक्स्ट प्रोडक्ट से ये एक्सपेक्ट करोगे कि भाई मेरा जो पिछला पैसा लगा है मुझे उसकी भी रिकवरी जो है वो करवा के दे, ठीक है।
सैचुरेटेड मार्केट है, बहुत ही कंपेटिटिव मार्केट है। जब से पाकिस्तानियों ने वहाँ पे स्टेप इन किया है, इंडियंस ने स्टेप इन किया है, वहाँ पे मल्टीपल ऐसे लोग आए हैं वहाँ पे सेल करने के लिए, क्योंकि देखें हर कोई चाहता है कि भाई हम अपने से हायर करेंसी के अंदर अर्न करें। अब आपका भी दिल होगा कि यार मैं अगर दिरम्स कमाता हूँ तो मेरा एक दिरम पाकिस्तान आते आते पचहत्तर छिहत्तर रुपए का कन्वर्ट होके आता है, ठीक है। अब इंडियंस के हिसाब से भी, उनके हिसाब से भी मेरे ख्याल से तीस से चालीस रुपए के दरमियान उनका जो है वो इतनी प्राइस उनकी बन रही है, ठीक है। तो हर किसी का ख्वाब होता है कि भाई हम हायर करेंसी के अंदर कमाएं। अब डॉलर्स के अंदर अर्न करना, पाउंड्स के अंदर अर्न करना हर किसी की बस की बात नहीं है। तो वो थोड़ी सी इस तरीके की मार्केट के अंदर आ जाते हैं जहाँ पे हमें चलो थोड़ा सा ईजी लगे, लेकिन फिर भी जैसी आबादी है उस हिसाब से यहाँ पे कंपटीशन इंक्रीज होता जा रहा है और आने वाले टाइम में और भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। एक प्रोडक्ट का जैसे पहले आपको बताया कि आपके पास एक प्रोडक्ट टेस्ट होगी तकरीबन ढाई सौ से साढ़े तीन सौ दिरहम के अंदर, ठीक है। अब इसके अंदर आपके पास टाइप्स ऑफ स्टोर कितने टाइम के आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके अंदर सबसे पहले आपके पास आ जाता है one product store. One product store ये होता है कि जो कि सिंगल एक ही प्रोडक्ट के ऊपर काम कर रहा हो और उसके अलावा उसके ऊपर कोई भी प्रोडक्ट जो है वो लिस्टेड ना हो। एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूँ, ठीक है। Pakistan के अंदर मेरे ख्याल से शायद आपने इस तरीके के स्टोर्स नहीं देखे होंगे, क्योंकि Pakistan के अंदर जब आप दस प्रोडक्ट से इतना मार्जिन नहीं बना रहे होते तो आप एक प्रोडक्ट से क्या बनाएंगे, ठीक है। UAE के अंदर मैंने कुछ स्टोर्स देखे हैं जो कि काम कर रहे हैं। देखें अब एक बंदा जो यूके यूएसए के अंदर सेलिंग कर रहा है ना और उसके पास इन्वेंट्री पड़ी है यूके यूएसए के अंदर, ठीक है, तो उसके लिए मसले मसाइल वाली बात नहीं है, वो UAE के अंदर भी वहां से शिपिंग करवा सकता है किसी भी अपनी शिपिंग लाइन के थ्रू, ठीक है। हमारे लिए पाकिस्तानियों के लिए ये मसला है। लाइक जैसे मैं आपके सामने एक एग्जांपल रख रहा हूँ ब्लेंड जेट की, शायद ये आपने देखा हो ये ब्रांड, ये बैक इन 2018-19 स्टार्ट हुआ था, as a drop shipper store start हुआ था ये, ठीक है। लेकिन अब ये क्या किया इसने अपना ही प्रॉपर प्राइवेट लेबलिंग करना स्टार्ट कर दी और अपनी मैन्युफैक्चरिंग जो है ये बंदा करवा रहा है। अब इसके ऊपर आप देख सकते हैं कि ये सिंगल वन प्रोडक्ट स्टोर है और सिर्फ एक ब्लेंडर बेच रहा है, ये ब्लेंडर के साथ अप सेलिंग कर रहा है लाइक लिड्स वगैरह की और कुछ स्मूदीज की रेसिपीज वगैरह जो है ये बंदा सेल आउट कर रहा है, लेकिन है टोटली वन प्रोडक्ट स्टोर इसके ऊपर, ठीक है। लाइक आप उसकी इमेजेस देख सकते हैं कितना प्यारा उसने स्टोर बनाया हुआ। अब ये वन प्रोडक्ट स्टोर की एक परफेक्ट एग्जाम्पल है कि वन प्रोडक्ट स्टोर आपका तब ही जो है वो चलेगा जब आपके पास पता होगा कि यार ये आपकी प्रोडक्ट विनिंग है। जी मुर्तज़ा पूछें आप, ओपन कर लें आप माइक, कुछ पूछना चाह रहे थे आप क्योंकि आपने हैंड रेज किया हुआ, काइंडली बताएं, नहीं तो फिर मैं आगे मूव ऑन करूं।
ओके चलें, मेरे ख्याल से शायद आप गलती से हो गया होगा। अच्छा, तो वन प्रोडक्ट स्टोर के अंदर आ, सबसे परफेक्ट एग्जांपल मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, ठीक है। Pakistan के अंदर आप वन प्रोडक्ट स्टोर बहुत मुश्किल ही चला पाएंगे। रीज़न उसकी ये है कि Pakistan का जो कंज्यूमर बिहेवियर वो बहुत डिफरेंट है, ठीक है। वन प्रोडक्ट स्टोर आप कब तक जो है उसके ऊपर काम करते रहेंगे इसके अंदर, ठीक है। आ, दूसरे नंबर पे आपके पास आ जाता है निच स्टोर, ठीक है। निच स्टोर ये होता है कि जो कि स्पेसिफिकली एक निच के ऊपर फोकस्ड हो, मतलब कि एक कैटेगरी के ऊपर जो है वो फोकस्ड हो, ठीक है। अब कैटेगरी कोई भी हो सकती है, आप उसके अंदर टेक एंड गैजेट्स लगा सकते हैं, होम एंड किचन लगा सकते हैं, ब्यूटी की लगा सकते हैं, स्किन केयर की लगा सकते हैं, कुछ भी जो है वो आप लगाना चाहें वो उसके अंदर आप लगा सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। अब मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ, ठीक है। Pakistan के अंदर भी कई ऐसे निच स्पेसिफिक स्टोर्स जो हैं वो चल रहे हैं, लाइक दाढ़ी मूछ की मैं आपको एक आ, सबसे बड़ी मिसाल आपके सामने, दाढ़ी मूछ जो है वो एक मेंस ग्रूमिंग के नीचे के ऊपर काम कर रहा है, एक स्पेसिफिक कैटेगरी है इसके अंदर, ठीक है। तो मेंस ग्रूमिंग के अंदर ग्रूमिंग के अंदर सारी चीज़ें आ जाती हैं, जिसके अंदर आपके बॉडी स्प्रेज, आपके परफ्यूम्स, सारी चीज़ें जो हैं वो आ जाती हैं। दूसरी आपको एग्जांपल दे सकता हूँ सेंट एंड स्टोरीज की Pakistan के अंदर, ठीक है। तो ये सारे जो स्टोर्स हैं ये टाइप ऑफ आपके एक निश टाइप स्टोर्स हो जाते हैं। अब निश जो होती है वो आपकी स्पेसिफिक भी हो सकती है, ब्रॉड भी हो सकती है। स्पेसिफिक निश यूं कह लें कि जैसे आपके सामने दाढ़ी मूछ था, सेंट एंड स्टोरीज हैं कि वो परफ्यूम्स के ऊपर फोकस कर रहे हैं, ठीक है। अब अगर आप ब्रॉड रखें तो ब्रॉड आप ये कह सकते हैं कि आप एक स्पेसिफिक मेंस की कैटेगरी के अंदर चले जाते हैं कि मेंस के अंदर आप उसकी पैंटें भी बेच रहे हैं, शर्ट्स भी बेच रहे हैं, उसकी वॉचेस भी बेच रहे हैं, सारा कुछ बेच रहे हैं। तो आप निचेस को जो है वो ब्रॉड और उसको माइक्रो भी बना सकते हैं, जिसको सिंपली हम लफ्ज़ों में बोलते हैं, जैसे परफ्यूम है तो वो परफ्यूम हमारे लिए एक माइक्रो नीच है, मतलब कि एक स्पेसिफिक नीच की एक छोटी सी चीज़ है, तो उसको हम माइक्रो नीचेस जो है वो बोलते हैं इसके अंदर। तीसरे नंबर पे हमारे पास आ जाता है जनरल स्टोर। जनरल स्टोर के अंदर आप सब कुछ डाल सकते हो, लाइक जैसे आपने जनरल स्टोर देखा होगा कि आप वहाँ पे हर चीज़ जो है वो बंदा वहाँ पे बेच रहा है, ठीक है। तो उसमें इस वक्त Pakistan के अंदर इस वक्त सबसे बड़ी एग्जांपल मैं आपको कीहो की दे सकता हूँ। लाइक कीहो की आपने सारों ने एड्स देखी होंगी और काफ़ी ये पुराना स्टोर है और काफ़ी बड़ा स्टोर है। अगर कोई आप में से बंदा जो है वो स्नैपचैट यूज़ करता है, ठीक है, तो स्नैपचैट के ऊपर उन्होंने एक और स्टोर देखा होगा डाइवर्सिटी के नाम से, मेरे ख्याल से शायद सारों नहीं देखा होगा ये डाइवर्सिटी के नाम से। तो ये जो स्टोर है ये एक स्पेसिफिक टाइप का जनरल स्टोर है, ठीक है। इसके ऊपर वो बंदा हर टाइप की प्रोडक्ट्स जो है वो बेच रहा है, लाइक वो फ़ोन केसेस बेच रहा है, laptop accessories, Apple watch straps, Apple आई, मतलब कि आप जितनी भी चीज़ें मैक्सिमम डालना चाहो उसको आप इसके ऊपर डाल सकते हो, ठीक है। एक कीहो की भी मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। अभी जैसे अब बकरा ईद स्टार्ट हो रही थी तो अभी भी कोई बंदा काम करना चाहता है और उसको काम आता है तो अभी उसके पास तकरीबन चार से पाँच दिन है ईद का टाइम ख़त्म होने से पहले, तो वो ये शॉपर बैग्स जो है वो बेच सकता है, ठीक है। ये सबसे इस वक्त ट्रेंडिंग नीचे है क्योंकि ईद उल अज़हा आ रही है और, और लोग ये जो शॉपर्स हैं इससे रिलेटेड वो लोग लेते हैं, ठीक है। जी मुर्तज़ा पूछें आप, आप माइक ऑन कर लें अपना, आपकी आवाज़ नहीं आ रही।
रफ़ी भाई मुझे लग रहा है इसका माइक ग्लिच हो गया।
आ, मेरे ख्याल से आपका माइक नहीं चल रहा। आप चैट पे भी बता सकते हैं या मेरे पास व्हाट्सएप भी खुला हो, व्हाट्सएप पे भी मैसेज कर सकते हैं आप, कोई मसला नहीं है। आप कहीं स्टक हो रहे हैं तो
सर मुझे ना आवाज़ की समझ आ ही नहीं रही आवाज़ बिल्कुल।
आपके नेट का इशू होगा, क्योंकि बाकियों को तो आवाज़ क्लियर आ रही है। क्योंकि अगर
जी हमें सबको क्लियर है। नुमान भाई आपको भी क्लियर है?
जी जी मुझे भी क्लियर आ रही है, इसके नेट का इशू होगा।
वो बेसिकली मेरी तरफ से मेरी तरफ से अगर इशू होता ना तो सारों को आता, आपकी तरफ नेट का इशू मेरे ख्याल से बन रहा है।
जी वो भाई का नेट का इशू। जी।
हाँ, नेट का इशू आपका बन रहा है। तो चलो जितनी आपको समझ आ रही है उतना आप समझ लें, बाकी फिर आप रिकॉर्डिंग में देख सकते हैं, ठीक है। तो मैं बात कर रहा था नीचे सॉरी प्रोडक्ट्स के हवाले से। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ईद उल अज़हा की उसने स्पेशल ऑफर लगाई हुई है, जिसमें वो मीट मीट से रिलेटेड चीज़ें, बारबेक्यू से रिलेटेड चीज़ें। अब आप किसी भी बड़े उसके ऊपर भी चले जाते हैं, लाइक जैसे कारफर हो गया, मेट्रो हो गया, बड़े शॉपिंग मॉल के ऊपर चले जाते हैं, तो वहाँ पे स्पेसिफिक उन्होंने जो है वो अपना एक कॉर्नर रेडी किया हुआ है, जिसके अंदर वो सिंपल अभी बारबेक्यू से रिलेटेड और बकरा ईद से रिलेटेड चीज़ें जो हैं उसको प्रमोट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है इसके अंदर, तो आप कर सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। अच्छा, आ, अब कुछ मैं आपको इसके प्रोज एंड कॉन्स बताता हूँ, ठीक है। जब आप जाते हैं, ठीक है, ये भी लाइक अगर आप एडवांटेजेस की बात करें कि हर एक स्टोर की अपनी एक एडवांटेज और डिसएडवांटेज है। अगर आप बात करते हैं जनरल स्टोर की, जनरल स्टोर आपका मतलब एक टाइप ऑफ ह्यूज स्टोर होता है जिसके अंदर आप पंद्रह, बीस, तीस, वैसे तो एक अच्छा जनरल स्टोर माना जाता है जिसके अंदर आप सत्तर अस्सी से ज़्यादा प्रोडक्ट्स जो है वो सेल आउट करें इसके अंदर, ठीक है। अब जनरल स्टोर के अंदर जितनी ज़्यादा आप प्रोडक्ट्स डालेंगे उतना ज़्यादा ही जो है वो उतना बड़ा आपका स्टोर बनता जाएगा। निच स्पेसिफिक जो स्टोर होता है, लाइक निच स्टोर जो होता है उसको यूं कह लें कि आप कुछ पाँच, दस, पंद्रह प्रोडक्ट्स, ज़्यादा से ज़्यादा बीस प्रोडक्ट्स, ठीक है, इससे ज़्यादा प्रोडक्ट्स आप डालेंगे तो वो आपका आप, आपकी मर्जी है, लेकिन इससे ज़्यादा स्टोर आप एट अ टाइम इतनी ज़्यादा प्रोडक्ट्स नहीं चला सकते, ठीक है। वन प्रोडक्ट स्टोर की मैंने आपको एग्जांपल दे दी। वन प्रोडक्ट स्टोर क्या होता है, सिंपल एक प्रोडक्ट के ऊपर जो लोग जो स्टोर है वो काम कर रहा होता है। अच्छा, अगर प्रोडक्ट रिसर्च की बात की जाए तो जनरल स्टोर के ऊपर आपकी जो प्रोडक्ट रिसर्च है, लाइक एक्सटेंसिव से मुराद क्यों के कि वो बहुत आपकी एक काफ़ी बड़ी रिसर्च होनी चाहिए जिसके अंदर से आप कुछ प्रोडक्ट्स को चूज़ करोगे, फिर उसको अपने स्टोर के ऊपर डालोगे। अब हर एक प्रोडक्ट जो है बिकने वाली नहीं होती, ज़ाहिर सी बात है। आपने प्रोडक्ट्स जो लिस्ट करनी है वो आपने प्रॉपर रिसर्च के बाद लिस्ट करनी है, तो इसलिए आप यहाँ पे थोड़ा सा फंस जाते हैं और आपकी रिसर्च जो है वो लंबी चली जाती है। अगर आप निच स्टोर के ऊपर आते हैं, किसी स्पेसिफिक निच के ऊपर काम करते हैं या माइक्रो निच के ऊपर काम करते हैं, तो आपका स्टोर जो है उसकी जो प्रोडक्ट रिसर्च का क्राइटेरिया है वो बिल्कुल ही एक मीडियम सा मीडियोकर सा क्राइटेरिया है, ठीक है। उसके अंदर जस्ट आपने कुछ प्रोडक्ट्स देखनी है, अपने कंपेटिटर्स को देखना है, जो जो कंपेटिटर्स आपके वो प्रोडक्ट बेच रहे हैं और वो उठा के आपने लिस्ट डाउन जो कर लेनी है। लेकिन जब बात आ जाती है वन प्रोडक्ट स्टोर की, जब आपने यूं कह लें कि जब अपने सारे अंडे एक ही बास्केट के अंदर आपने डालने हैं, मैं सिंपल सी आपको एग्जांपल ये दूंगा, ठीक है। तो जब आपने अपने सारे अंडे एक ही बास्केट के अंदर डालने हैं, तो जब वो बास्केट गिरेगी तो सारे अंडे टूटेंगे, ठीक है। इसीलिए जब आप वन प्रोडक्ट स्टोर के ऊपर खेल रहे हैं तो आपकी प्रोडक्ट रिसर्च बहुत हद तक अच्छी होनी चाहिए। फिर उसके बाद ही आप एक प्रोडक्ट के ऊपर यूं कह लें कि जुआ खेल रहे हैं ना आप एक प्रोडक्ट के ऊपर कि यार मैं एक प्रोडक्ट के ऊपर जा रहा हूँ तो मैं प्रॉपर तरीके से रिसर्च करूँ, उसके ऊपर जुआ खेलूँ, फिर उसके बाद ही मैं उसको आ, मतलब कि स्केलिंग ऊपर लेके जाऊँ और सारी चीज़ें जो बाद में चल रही होती हैं। तो दोनों के अंदर आपके पास यूं कह लें कि वन प्रोडक्ट स्टोर के अंदर बहुत ज़्यादा आपको स्पेसिफिक होना पड़ता है, बहुत ज़्यादा आपको रिसर्च करनी पड़ती है। जनरल स्टोर इतना ज़्यादा नहीं है, उसके अंदर आप कुछ प्रोडक्ट्स देखेंगे, कुछ फाइनलाइज करेंगे, मल्टीपल प्रोडक्ट्स के ऊपर जाएंगे तो ईजी है आपके लिए। अच्छा, स्केलिंग, अब जब आप स्केलिंग की बात करते हैं ना, तो स्केलिंग जो जनरल स्टोर की है वो कुछ एक्सटेंट तक, ठीक है, like to some what extent तक जो है वो ईजी है, ठीक है, आ, क्योंकि उसमें आपके पास जो है वो, क्योंकि उसके अंदर आपके पास मल्टीपल प्रोडक्ट्स होती हैं, तो आप मल्टीपल प्रोडक्ट्स को जब टेस्ट करते हैं कोई ना कोई आपको विनर जो है वो देखने को मिल जाता है। लेकिन जब आप बात करते हैं निच स्टोर की, स्पेसिफिक निच स्टोर की, तो इसके अंदर आपके पास पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। लाइक आप एक निच के अंदर जा रहे हैं तो एक निश को चलाने के अंदर बहुत ईजी है। लाइक अगर आप वुमेन्स की निच के अंदर जा रहे हैं आ, या किसी भी स्पेसिफिक निच के अंदर जा रहे हैं, तो आपको पता है यार भाई मैंने ये चीज़ बेचनी बेचनी है, ठीक है, क्योंकि मैं इस निच के अंदर घुस गया हूँ, मेरे पास इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है। जनरल स्टोर के अंदर आपके पास ऑप्शन आ जाती हैं, ठीक है। वन प्रोडक्ट स्टोर के अंदर जब आप स्केलेबिलिटी की बात करते हैं, ठीक है, तो इसका पोटेंशियल बहुत ह्यूज है। लाइक यूं कह लें कि जब आप वन प्रोडक्ट स्टोर बनाएंगे, जब आप इतनी जो है वो एक्सटेंसिव रिसर्च करेंगे, इतनी ज़्यादा रिसर्च करने के बाद आप एक स्टोर को जब फाइनलाइज करेंगे, एक स्टोर आपका एक प्रॉपर लुक के अंदर आ जाएगा, तो उसका पोटेंशियल ज़्यादा है। जब गोरा एक स्टोर को देखता है ना, तो गोरा, मैं इंटरनेशनल लेवल की बात करूं तो वो एक स्टोर को जब देखता है तो उसको हर एंगल से चेक कर रहा होता है कि यार अच्छा ये एक ही स्पेसिफिक स्टोर के ऊपर काम कर रहा है, मतलब कि इसका स्टोर जो है वो यूनिक है, एक ही प्रोडक्ट बेच रहा है तो इसकी अपनी प्राइवेट लेबल टाइप की प्रोडक्ट होगी। उसमें जो गोरे का ख्याल है वो इस तरफ चला जाता है, ठीक है। अ, अगर आप एवरेज ऑर्डर वैल्यू की बात करें, अगर आप कहते हैं कि भाई मैं एवरेज ऑर्डर वैल्यू जो है वो इंक्रीज करना चाह रहा हूँ, ठीक है, तो उसके लिए मुर्तज़ा ग्रुप में कर रहे हैं, मेरी नेट प्रॉब्लम ही चल रहा है, मुझे वॉइस नहीं आ रही। देखिए मुर्तज़ा, वो अब आपका नेट का इशू आ रहा है तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि फिर आप रिकॉर्डिंग देख लें और उसमें आपको कोई भी कन्फ्यूजन हो, कोई भी मसले मसाइल हो तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है। मेरे ख्याल से शायद आपकी तरफ नेट का इशू है, या नेट आप चेंज करके देखिए अपना काइंडली। अच्छा, जब आप जनरल स्टोर की बात करते हैं तो उसमें आपकी average order value, like average order value से मुराद ये कह लें कि जो आपकी आ, आप मल्टीपल प्रोडक्ट्स अपने स्टोर के ऊपर बेच रहे हैं, कोई प्रोडक्ट आपकी हज़ार रुपये की है, कोई प्रोडक्ट आपकी दो हज़ार रुपये की है, कोई प्रोडक्ट आपकी दस हज़ार रुपये की है, मल्टीपल प्रोडक्ट्स के ऊपर आप काम कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है जब आपके पास मल्टीपल प्रोडक्ट्स के मल्टीपल ऑर्डर्स आ रहे होंगे तो आपकी average order volume order value जो है वो भी इंक्रीज हो रही होगी, ठीक है। लेकिन जब आप बात करते हैं नीच स्पेसिफिक की, तो नीच स्पेसिफिक के अंदर आपके पास ह्यूज पोटेंशियल है, लाइक उसके अंदर आपकी एक ही कैटेगरी की प्रोडक्ट है, तो अगर आप रिकमेंड मैं ये करूंगा कि अगर आप किसी निच स्पेसिफिक स्टोर के अंदर जाना चाह रहे हैं तो वुमेन से रिलेटेड कैटेगरी के अंदर जाएं, क्योंकि वुमेन्स की एक ऐसी नीच है जब आप इसके अंदर जाते हैं इसके अंदर बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है। लाइक लड़कियां काफ़ी हद तक क्रेजी हैं अपनी प्रोडक्ट को लेने में। अब हम देख रहे होते हैं हमारे पास लड़कियों के ब्रांड्स भी चल रहे हैं जिसके अंदर जब हम एक लड़के का ऑर्डर और एक लड़की का ऑर्डर जब हम कंपेयर कर रहे हैं तो लड़की ने इवन दो के इस तरीके से अपना ऑर्डर फिल मतलब कि एड्रेस डाला हुआ है, उसने बताया हुआ है कि भाई यार ये फलां जगह फलां की बैक साइड पे है, फलां के सामने है या फलां के साइड पे है, ठीक है। अगर कुछ मीटर्स का डिस्टेंस है, उसने मीटर्स का डिस्टेंस भी एक्सप्लेन किया होता है कि भाई अगर आप इस जगह से इतना यहाँ तक आएंगे तो यहाँ पे हमारा घर है। वहाँ पे अगर मैं मर्दों के ऑर्डर्स की बात करूँ, बॉयज़ की ऑर्डर की बात करूँ, तो भाई वो सिर्फ जस्ट ना एरिया नेम लिख के ना अपना जान छुड़ा देते हैं कि कॉल आएगी तो देखी जाएगी, ठीक है। तो ये एक आपको देखने को मिलता है इसके अंदर, ठीक है। जी नुमान पूछें आप।
राफे भाई मेरा ये क्वेश्चन है कि स्टार्ट में हम वुमेन्स की प्रोडक्ट से स्टार्ट लें या मेंस की?
देखें, हम स्टार्ट में आपको ये रिकमेंड करते हैं कि आप जनरल स्टोर के ऊपर जाएं, लाइक आप थोड़ी सी वास्ट चीज़ों के ऊपर खेलें, ठीक है। लाइक आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस हों, आप उसके अंदर कुछ भी कर सकें।
फिर
अभी अभी उसकी जो चीज़ है, जब हम आगे नेम रिसर्च के ऊपर जाएंगे जी जी
वो
मैंने स्टार्ट पे एक बार
मैंने कहा एक्सपीरियंस हो तो फिर जो है हम जा सकते हैं लेडीज वुमेन्स की तरफ।
राफे भाई एक बार टेस्ट किया है मैंने इधर प्रोडक्ट का, मीन्स इधर स्टोर बना के UAE की मार्केट में, तो मतलब लोग आ रहे थे, चेकिंग हो रहा था, चेकआउट भी हो रहा था, लेकिन कोई ऑर्डर रिप्लेस नहीं हो रहा था।
नहीं हम्म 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 वो फिर मेरे ख्याल से शायद आपके स्टोर के अंदर इशू होगा। अ, देखें स्टार्टिंग के अंदर हम आपको यही रिकमेंड करेंगे कि अ, अभी तो हम सिर्फ अभी बात कर रहे हैं टाइप्स ऑफ स्टोर की, लेकिन जब हम आगे जाएंगे ना तो आपका जो नेम है वो नेम बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहा होता है आपकी निच को डिसाइड करने में, ठीक है। तो लोग वहाँ पे स्टक हो जाते हैं कि हम अगर किसी स्पेसिफिक निच के अंदर जा रहे हैं तो हम क्या नेम डिसाइड करें, क्या क्या करें। तो अभी आगे थोड़ा सा आगे चलें, फिर मैं आपको बताता हूँ कि आपने क्या करना है। पहले ही आप ये चीज़ थोड़ी सी जो है वो अंडरस्टैंड कर लें। जब आप पोटेंशियल बायर्स की बात कर रहे हैं जनरल स्टोर के ऊपर, तो आपके पास जो पोटेंशियल बायर्स हैं वो बहुत ज़्यादा है। लाइक आप उसके अंदर आपके पास जाहिर सी बात है आप मल्टीपल प्रोडक्ट सेल आउट कर रहे हो, मल्टीपल निचेस की प्रोडक्ट जो है वो सेल आउट कर रहे हो, तो आपके पास एक ह्यूज गैप है, ठीक है। मतलब कि आप जगह जगह पे उसको सेल आउट कर सकते हो। लेकिन जब आप निच स्पेसिफिक की बात करते हो तो निच स्पेसिफिक के अंदर जो है वो आपके पास जो पोटेंशियल बायर्स हैं वो मीडियम से लेके मतलब कि मीडियम से लेके हाई के दरमियान ही है इसके अंदर। लाइक अगर आप यूँ कह लें कि जनरल स्टोर के ऊपर आपके पास ऑर्डर आने के चांसेस मैं कहता हूँ सौ के हैं, ठीक है, तो आपके पास निच स्पेसिफिक के ऊपर थोड़ी सी रेंज कम हो जाती है, आपके पास फिफ्टी टू हंड्रेड के दरमियान कहीं आपके पास ऑर्डर जो हैं वो आ रहे होंगे। लाइक अगर आप एक एवरेज ऑर्डर वॉल्यूम की बात करें जब आप पूरी एक स्केलिंग के ऊपर जा रहे होते हैं, तो वन प्रोडक्ट स्टोर के अंदर आपके पास जो कस्टमर है वो स्पेसिफिक हो जाता है। लाइक अगर मैं बात करूं सिर्फ इसी प्रोडक्ट की कि यार मैं ब्लेंडर बेच रहा हूं, अब ब्लेंडर कौन लोग लेंगे, या तो जिमर्स लेंगे, ठीक है, या जो लोग बहुत आउटडोर एक्टिविटीज़ करते हैं या उनका ट्रैवल बहुत ज़्यादा है, उन्होंने गाड़ी में बैठ के कुछ शेक वगैरह बनाना होता है, ठीक है, तो ये वो लोग लेंगे। जो घर वाले लोग हैं, जाहिर सी बात है उनके घर के अंदर ब्लेंडर पड़ा है ऑलरेडी, ठीक है, तो वो क्यों लेंगे, वो क्यों पैसा खर्च करेंगे, सही है। तो ये चीज़ है कि आपके पास जब आप किसी स्पेसिफिक नीच के ऊपर जा रहे हो तो आपका कस्टमर स्पेसिफिक हो जाता है इसके अंदर, ठीक है। कंपटीशन लेवल आपका बहुत हाई है, लाइक आप जनरल स्टोर के ऊपर जा रहे हो आपके पास कंपटीशन इंक्रीज हो जाता है क्योंकि आप मल्टीपल प्रोडक्ट मल्टीपल नीचेस की प्रोडक्ट्स जो हैं वो अपने स्टोर के ऊपर सेल आउट कर रहे हो। लेकिन जब आप बात करते हैं निच स्टोर की तो वहां पे आपके पास कंपटीशन लेवल थोड़ा मीडियोकर है, लाइक कुछ है भी कुछ नहीं भी, ठीक है। अगर आप कुछ ऐसी निच डिसाइड कर लेते हैं कि जिसके अंदर Pakistan के अंदर कंपटीशन नहीं है, ठीक है, तो उसमें जाहिर सी बात है आपका कंपटीशन लेवल लो हो जाएगा। ये हमेशा जो है वो आपकी निच के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम हमें जो इसमें कंपटीशन लेवल है वो एवरेज ही देखने को मिला है, ना ज़्यादा ना कम, ठीक है। लेकिन जब आप वन प्रोडक्ट के ऊपर आ जाते हैं और वन प्रोडक्ट आपने ऐसी निकाली है लाइक कि भाई उसका कंपटीशन ही नहीं है, तो आपका जाहिर सी बात है कंपटीशन लेवल ही जो है वो लो हो जाएगा उसके अंदर, ठीक है।
और हर कोई बंदा जो है वो वन प्रोडक्ट स्टोर नहीं चला सकता। आप में से भी ट्राई करेंगे, हमने भी ट्राई किया इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, इवन दो के बजट होने के बावजूद भी जब क्लाइंट्स ने हमें दस दस हज़ार डॉलर का भी बोला कि यार मेरी स्पेसिफिक प्रोडक्ट है इसको चला दो, तो नहीं चला पाए। रीज़न उसकी ये थी कि भाई उसमें कंपटीशन तो लो है लेकिन कस्टमर स्पेसिफिक हो गया, उस कस्टमर को निकालने के अंदर आपका बहुत ज़्यादा टाइम, बहुत ज़्यादा पैसा लग रहा होता है, ठीक है। तो वहाँ पे फिर आपका, आप इतना ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो बर्दाश्त नहीं कर सकते। अच्छा, अब उसके अंदर आपके पास जब आप जनरल स्टोर के ऊपर काम करते हो तो उसमें आपके पास जो आपकी मेहनत है जो कि आपने करनी है उसके ऊपर, वो आपको बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है। आपको मल्टीपल स्टोर्स निकालने हैं, मल्टीपल कंपेटिटर्स आपने एनालाइज करने हैं, फिर उसके बाद आपने मल्टीपल सप्लायर्स निकालने हैं। जाहिर सी बात है, अब आप अपने स्टोर के ऊपर 10 से 15 डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट्स बेच रहे हो, अब हर एक सप्लायर के पास वो प्रोडक्ट नहीं पड़ी, आपको सप्लायर्स दिए जाएंगे, कभी आप किसको कॉल करोगे, कभी आप खुद मार्केट जाओगे, कभी कहाँ जाओगे, तो आप वहाँ पे जो है वो इसके अंदर फंस जाओगे इसके अंदर, ठीक है। लेकिन जब आप नीचे के ऊपर जा रहे हो तो वहाँ पे आपके पास काम नॉर्मल है, लाइक आपने प्रोडक्ट लिस्ट की, ठीक है, आपने फॉर एग्जांपल आप चलो सीरम्स का काम कर रहे हो तो आपको सीरम्स एक ही एक ही सप्लायर से मिल जाएंगे। अगर आप किसी यूं कह लें कि किसी भी चीज़ के अंदर जा रहे हो तो वो जाहिर सी बात है जब एक सप्लायर आपको वो चीज़ दे रहा है तो उसके पास उससे रिलेटेड और भी चीज़ें होंगी, ठीक है। तीसरी चीज़ आपके पास वन प्रोडक्ट, वन प्रोडक्ट के अंदर तो आपकी हसल ही नहीं है ना, लाइक आप कुछ भी एक प्रोडक्ट आपने उठाई है मार्केट से, उसकी मल्टीपल पीसेस उठा ली हैं, ठीक है। Pakistan में वन प्रोडक्ट स्टोर बिल्कुल बेकार है, UAE में वन प्रोडक्ट स्टोर सम कुछ हद तक जो है वो ठीक चल रहे होते हैं, लेकिन इंटरनेशनल लेवल के ऊपर बहुत अच्छे परफॉर्म कर रहे होते हैं। तो वहाँ पे तो आपके लिए ईजी है, आपने एक सप्लायर ढूंढा, उसी के थ्रू जो है वो आप अपना सारा जो है वो काम उसके अंदर कर रहे होते हैं। अच्छा, अब देखें हमारे लोग जो है ना वो सिर्फ इस हद तक होते हैं कि हमने स्टोर बनाया, स्टोर की हमने लिस्टिंग की, लिस्टिंग करने के बाद हम मार्केटिंग के ऊपर गए। आपके पास एक बीच में चीज़ बच रही होती है एसईओ की, आप एसईओ नहीं करते अपने स्टोर की, ठीक है। एसईओ से मुराद आपकी सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। हाँ, मैं ये कहता हूँ कि चलो आपकी एसईओ स्टोर की एसईओ करना कोई इतना इजी काम नहीं है, लेकिन अगर आप कुछ कीवर्ड्स को ऑप्टिमाइज़ किया जाए, अपने टाइटल्स को ऑप्टिमाइज़ करें, प्रॉपर तरीके से लिस्टिंग करें, तो चलो कभी ना कभी तो आपको ऑर्गेनिक ट्रैफिक देखने को मिलेगी ना, अगर आप लॉन्ग टर्म के ऊपर जा रहे हैं। तो जब आप जनरल स्टोर की बात करते हैं तो जनरल स्टोर के ऊपर जब आप एसईओ लेवल को अचीव करने की बात करते हैं ना, तो वो मुश्किल है। रीज़न उसकी ये है कि आपके पास मल्टीपल प्रोडक्ट्स होंगी। फॉर एग्जांपल आप स्मार्ट वॉच भी बेच रहे हैं, आप सीरम भी बेच रहे हैं, आप यूं कह लें कि किचन से रिलेटेड चीज़ें भी बेच रहे हैं, जहाँ पे मल्टीपल कीवर्ड्स वगैरह यूज़ हो रहे हैं। तो वहाँ पे क्या होगा, जब गूगल डिटेक्ट करेगा कि यार इसके स्टोर के ऊपर मल्टीपल कीवर्ड्स हैं, कौन से कीवर्ड के ऊपर मैं ट्रैफिक दूं या कौन सा कीवर्ड जो है वो ज़्यादा सर्च होने वाला है, तो वो फिर गूगल कंफ्यूज हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जब आप निच की बात करते हैं तो वहाँ पे आपका एसईओ लेवल मॉडरेट है, लाइक आप उसका आपको मीडियम लेवल देखने को मिलता है उसके अंदर। जाहिर सी बात है आप सीरम्स बेच रहे हैं तो सीरम्स के अंदर आपका कीवर्ड, सीरम से रिलेटेड कीवर्ड्स जो हैं वो आप कहीं ना कहीं अपने डिस्क्रिप्शन के अंदर यूज़ कर रहे होंगे, तो वहाँ पे आपको थोड़ी सी चीज़ें जो हैं वो ईजी देखने को मिलती हैं।
लेकिन जब आप सिंगल प्रोडक्ट स्टोर की बात करते हैं तो यहाँ पे बाकियों के निस्बत आपके लिए एक प्रोडक्ट को रैंक करना बहुत ज़्यादा ईजी है। अब मैं एसईओ की बात करूँ, एसईओ के ऊपर रैंकिंग आपकी यूँ नहीं कि भाई दो तीन महीने के अंदर हो जाती है। एसईओ समटाइम ये होता है कि आपके महीने, साल, दो साल, तीन साल ले जाती है, डिपेंडिंग ऑन योर कीवर्ड के आपका जो प्रोडक्ट है उसके कीवर्ड्स कितने ज़्यादा डिफिकल्ट हैं, ठीक है। लाइक डिफिकल्टी से मुराद कितने ज़्यादा ईजी हैं बोलने में। अब मैं कहता हूँ मैं स्मार्ट वॉच बेच रहा हूँ, स्मार्ट वॉच एक कितना ईजी टू यूज कीवर्ड है, तो गूगल इसको रैंक करने में हो सकता है कि मेरी वेबसाइट को दो तीन साल भी ले जाए, ठीक है। हो सकता है कि मेरी कुछ आ, मैं कुछ ऐसे कीवर्ड यूज़ कर लूँ, लाइक मैं स्मार्ट वॉच बेच रहा हूँ तो मैं स्मार्ट वॉच के साथ कुछ स्पेसिफिक वर्ड लगा दूँ कि ये मेरी स्मार्ट वॉच जो है smart watch for heart rate, ठीक है, या heart rate monitor smart watch, मतलब कि मैं कुछ कीवर्ड्स लगा दूं। हो सकता है कि गूगल के ऊपर उसका कंपटीशन कम हो, तो हो सकता है कि मेरी उस कीवर्ड के थ्रू मेरी वेबसाइट रैंक होना स्टार्ट हो जाए। तो ये जब हम आगे जाएंगे लिस्टिंग के ऊपर तो आपको प्रॉपर तरीके से चीज़ें जो है वो बताई जाएंगी इसके अंदर। अब उसके बाद सेकंड लास्ट पे आ जाती है आपका कन्वर्जन रेट। जनरल स्टोर्स का जो नॉर्मली कन्वर्जन रेट होता है इंटरनेशनल लेवल के ऊपर वो आपका 0.5 से लेके 1% के दरमियान है। मैक्सिमम आपने अगर मैंने देखा है तो अचीव जो मैंने देखा है मल्टीपल स्टोर्स के ऊपर वो 1.5 से ज़्यादा मैंने नहीं देखा। कन्वर्जन रेट ये होता है कि जब आपकी वेबसाइट के ऊपर जितने विजिटर्स आ रहे हैं उसमें से कितने लोग बाय कर रहे हैं। 0.5 से मुराद के 100 बंदे आए हैं, 100 में से सिर्फ आधे बंदे ने बाय किया, ठीक है। 1% मतलब कि एक बंदे ने बाय किया, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जनरल स्टोर के ऊपर कन्वर्जन रेट बहुत ही कम जो है वो चल रहा होता है। जब आप नीच स्पेसिफिक के ऊपर जाते हैं तो आपका इंटरनेशनल लेवल के ऊपर 1 से 3% का आपका जो है वो एक कन्वर्जन रेट आपको देखने को मिल रहा होता है। अब Pakistan की बात की जाए तो Pakistan के अंदर आपका जो एक कन्वर्जन रेट है वो वन, वन पॉइंट फाइव के आसपास है, बेशक वो जनरल स्टोर हो, निच स्पेसिफिक हो, कोई भी स्टोर हो, ठीक है। Pakistan के अंदर आपको यही जो है वो एक कन्वर्जन रेट आसपास जो है वो देखने को मिलेगा। जब आप वन प्रोडक्ट की बात करते हैं तो वन प्रोडक्ट का जो कन्वर्जन रेट है वो आपको हाई देखने को मिलता है, क्योंकि आप स्पेसिफिक लोगों तक जा रहे हैं। तो जब आप इतने बड़े समंदर में से किसी स्पेसिफिक बंदे तक आपकी एड पहुंचेगी और उसमें से लोग आपकी वेबसाइट के ऊपर आएंगे, क्योंकि वो स्पेसिफिक लोग हैं जो कि आपकी प्रोडक्ट के अंदर इंटरेस्टेड हैं, तो उसमें से आपके बाय, आपकी प्रोडक्ट के बाय होने के चांसेस ज़्यादा होंगे as compare to other niches, ठीक है, लाइक जनरल स्टोर या निच स्टोर के अलावा। अगर मार्केटिंग स्ट्रेटजी की बात की जाए, ठीक है, आपकी मार्केटिंग स्ट्रेटजी एक वास्ट होगी, लाइक आप बहुत ज़्यादा एरियाज को टारगेट कर रहे होंगे इसके अंदर। ज़ाहिर सी बात है, आप किचन की चीज़ें बेच रहे हैं तो किचन के लोगों को टारगेट कर रहे होंगे, आप टेक की चीज़ें बेच रहे हैं, टेक की लोगों को टारगेट कर रहे होंगे, मतलब कि आपकी मार्केटिंग जो है वो कभी कहाँ पे, कभी कहाँ पे, कभी कहाँ पे जा रही होगी। लेकिन जब आप नीच स्पेसिफिक हो जाते हैं तो आपकी जो टारगेटिंग है वो बहुत, आ, मतलब कि काफ़ी हद तक लिमिटेड हो जाती है। ज़ाहिर सी बात है, अगर आप सीरम्स बेच रहे हैं तो आपने सीरम्स वाला कस्टमर लेके आना है, आप जो मेंस की ग्रूमिंग प्रोडक्ट बेच रहे हैं तो आपने मेंस के ग्रूमिंग वाला कस्टमर लेके आना है इसके अंदर। लेकिन जब आप बात करते हैं वन प्रोडक्ट की, तो वन प्रोडक्ट के अंदर आपकी टारगेटिंग जो है वो बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड हो जाती है। लाइक आपने हज़ार बंदों में से कोई दस बंदे हैं जो आपकी प्रोडक्ट के अंदर इंटरेस्टेड हैं, आपने उन तक अपनी ऐड पहुंचानी है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है वो आप की जो टारगेटिंग है वो काफ़ी एक्सटेंड तक जो है वो लिमिटेड हो जाती है। अब इसके अंदर कौन सी चीज़ अच्छी परफॉर्म करती हैं, देखें मैं आपको एक सिंपल सी एग्जांपल देता हूँ कि चलें मैं आपको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूँ। अब मैं यहाँ पे आपके सामने एक स्टोर मैंने ओपन किया हुआ है, कीहो स्टोर, ठीक है। दूसरे टाइप पे मैंने यहाँ पे ओपन किया हुआ है दाढ़ी मुछ। एक स्टोर मैं और ओपन करता हूँ यहाँ पे, ये डाइवर्सिटी है, ठीक है। एक और मैं स्टोर ओपन करता हूँ यहाँ पे टेम्फा, ठीक है। अब पहले इन दो स्टोर्स को आप कंपेयर करें। अब ये बंदा जो है दाढ़ी मूछ का नेम रखा हुआ है इस बंदे ने, ठीक है। तो ये बंदा आप स्पेसिफिक हो रहे हो कि यार ये बंदा दाढ़ी मूछ से रिलेटेड या मेंस ग्रूमिंग से रिलेटेड कोई चीज बेच रहा है। अब यहाँ पे एक स्टोर है टेम्फा, अब इसका नेम देखें टेम्फा डॉट पी के। अब ये बंदा भी वही सेम काम कर रहा है जो दाढ़ी मूछ कर रहा है, ये बंदा भी वही सेम काम कर रहा है, ठीक है। ये भी मेंस केयर से रिलेटेड, मेंस ग्रूमिंग से रिलेटेड चीजें ही बेच रहा है। अब यहाँ पे आपको डिफरेंस क्या देखने को मिला कि आपकी जो, आपका जो डोमेन नेम है वो कभी भी आपने किसी चीज के ऊपर स्पेसिफिक नहीं रखना। अगर आप हंड्रेड परसेंट श्योर हैं, आप कहते हैं कि नहीं भाई मेरे पास मेरा नेम यही है, मैंने यही रखना है, तो मैं आपको कहूँगा रिस्क लेके देख लें। लेकिन सिंपल सी बात मैं ये कहता हूँ कि अगर मैं दाढ़ी मूछ के ऊपर आ रहा हूँ और दाढ़ी मूछ जूते बेच रहा है, कैसा लगेगा आपको, मुझे ये बताएं कि मतलब कि मैं आया हूँ और मैंने यहाँ पे देखा है जूतों की कैटेगरी और उसके ऊपर दाढ़ी मूछ का नाम लिखा हुआ, जूते के ऊपर दाढ़ी मूछ बनी आएगी, मतलब कि उसका लोगो बनाएगा। या मैं कहता हूँ कि चलो ये बंदा बेल्ट्स बेच रहा है, वॉलेट्स बेच रहा है, या यूं कह लें कि चलो थ्री पीस सूट बेच रहा है, तो अब उसके ऊपर दाढ़ी मूछ बना आएगा तो ये आपको चीज कैसी लगेगी, मुझे आप इसका जवाब दें। अब जब आप बात करते हैं यहाँ पे डोमेन नेम की, जैसे ये टेम्फा है, ठीक है। अब टेम्फा जूते बेचे, उसका डोमेन नेम ऐसा है कि उसका कोई सर पैर नहीं है, लाइक वो यूनिक नेम है, इसका कोई सर पैर नहीं है। जूते बेचे अच्छा लगेगा, शर्ट्स बेचें अच्छा लगेगा, ठीक है। अगर आप बेचें इसके ऊपर बेल्ट्स बेचें, वॉचेस बेचें, अच्छा लगेगा। लेकिन दाढ़ी मूछ सारी चीजें नहीं कर सकता। किसी ने अगर दाढ़ी मूछ का रिसेंट इंटरव्यू देखा है ईओन होल्डिंग के साथ, यूट्यूब के ऊपर वो पड़ा है, मैं ग्रुप के अंदर लिंक भी शेयर करूंगा। जो दाढ़ी मूछ का ओनर है वहां पे लड़का खुद बैठ के कह रहा है कि अब हमें नेम की वजह से मसला हो रहा है, हम नेम की वजह से स्टक हो गए हैं, हम एक एक नीच के ऊपर रह गए हैं। लेकिन चलो अच्छी सेल निकाल रहे हैं, करोड़ों में सेल निकाल रहे हैं, मसला नहीं है, लेकिन वो स्पेसिफिक हो गया, वो उससे ज़्यादा ग्रो नहीं कर सकता। अगर वो किसी चीज़ के अंदर जाएगा तो कंज्यूमर बिहेवियर जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा। लाइक लोग कहेंगे कि यार मैं जूता मंगवा रहा हूँ और कोई मेरे से पूछ रहा है हाँ भी कहाँ से मंगवाया जूता, वो कहेगा दाढ़ी मूंछ से मंगवाया, तो वो अगला बंदा क्या सोचेगा उस बारे में। लेकिन वहीं पे टेम्फा जूते बेच रहा है, मैंने जूता मंगवाया, कोई मेरे से जूता पूछेगा टेम्फा कि हाँ भी यार मैंने टेम्फा से मंगवाया, तो अगला बंदा कहेगा हाँ मुझे वेबसाइट दिखा कहाँ से है, ये बड़ा अच्छा जूता है। तो यहाँ पे देखें कि आपका जो एक पर, जो कंज्यूमर बिहेवियर है वो कितना डिफरेंट हो गया, ठीक है। तो यही चीज़ है कि अगर आप नहीं डिसाइड कर पा रहे, अब आप कहते हैं कि यार मैं जनरल स्टोर में जाऊं या निच स्टोर में जाऊं, आप जनरल स्टोर भी बना रहे हैं तो जनरल स्टोर का जो नेम है वो आप इस तरीके का फाइनलाइज करें, जो कि अभी आपको आगे करना सिखाएंगे, वो इस तरीके का फाइनलाइज्ड हो कि भाई आप कहें कि भाई आ, मैं कल को किसी स्पेसिफिक प्रोडक्ट के ऊपर शिफ्ट हो रहा हूँ या स्पेसिफिक नीच के ऊपर शिफ्ट हो रहा हूँ, तो मेरे लिए मसले मसाइल वाली बात ना हो, ठीक है। लाइक अगर मैं कहता हूँ कि यार मैं टेम्फा का एक स्टोर चला रहा हूँ, ठीक है, मैं कल को यहाँ पे जूते बेचूं, मेरे नहीं चल रही, मेरी मेंस ग्रूमिंग की चीज़ें नहीं चल रही, मैं जूतों के ऊपर शिफ्ट हो सकता हूँ, मेरी डोमेन ने मसला नहीं करेगी। मैं कल को किसी और जगह पे शिफ्ट होता हूँ तो मेरे लिए वो मसला नहीं होगा। लाइक आप एक स्टोर को ही जगह जगह पे घुमा सकते हैं, तो आप नेम जो है वो अपना इस तरीके का फाइनलाइज करें। अब मेन चीज़ आपके पास ये आ जाएगी कि भाई हम डोमेन क्यों ना अलग बाय कर लें, जब हम एक स्टोर बंद कर दें डोमेन हम दूसरी परचेज कर लें। देखें डोमेन बाय करने में भी जाहिर सी बात है आपका तीन हज़ार पैंतीस सौ रुपये कहीं लग रहा होगा, चलो उसको छोड़ें, वो कोई इतने मसले मसाइल वाली बात नहीं है। मेन चीज़ आपकी यहाँ पे ये आ जाएगी, आपका ये जो नेम है, जब आपने फेसबुक पिक्सल कनेक्ट कर लिया अपनी वेबसाइट के साथ, तो वो जो पिक्सल के अंदर डेटा स्टोर कर रहा है ना, वो इस नेम से कर रहा है, ठीक है। लाइक मैं इसके किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर चला जाऊं, ठीक है, मैं कहता हूं यार मैंने बाकी प्रोडक्ट्स नहीं बेची, लेकिन मैंने ये किट बेची है एक तरीके से, मैंने किट बेची है, मेरी डोमेन के आगे सिर्फ एक्सटेंशन चेंज हो रही है, मेरी डोमेन www.temfa.pk वही सेम है। मैं जो भी अपनी प्रोडक्ट ओपन करूंगा ये डोमेन नेम मेरी हर जगह पे आ रहा होगा। तो यूं कह लें कि मेरे पास जो डेटा स्टोर हो रहा है वो पिक्सल के अंदर इस डोमेन नेम के थ्रू स्टोर हो रहा है। अब मैं कहता हूं कि यार भाई मैंने एक स्टोर के ऊपर दस लाख रुपए की, डेढ़ लाख रुपए की एडवर्टाइजमेंट कर ली है, मुझे उसमें मजा नहीं आ रहा, मुझे वो जो निच है वो सूट नहीं कर रही, मैं किसी और निच के ऊपर मूव ऑन होना चाह रहा हूँ। तो मेरी पिक्सल के अंदर जो डेटा स्टोर है मैं उसको यूटिलाइज कर सकता हूँ। लाइक मैं उसमें से भी कुछ जो है वो लोगों को एक्सट्रैक्ट कर सकता हूँ कि यार शायद मेरे से कोई लोग बाय कर लें। लेकिन जब आप डोमेन चेंज कर लेंगे तो आपका पिक्सल दोबारा से जीरो से वर्किंग के अंदर आ जाएगा, बिल्कुल जीरो से स्टार्ट हो जाएगा। तो वो जो आपने पहला लाख रुपए लगाया है, आपने उस डोमेन के ऊपर जो पैसा खर्च किया है वो आपका ज़ाया है, आपकी वो ऑडियंस जो बीच में बनी है वो आपकी ज़ाया है, अगर आप डोमेन नेम ही चेंज कर लेते हैं। तो इसीलिए आपको जो स्टोर्स हैं, जो नेम है वो आपको इसी तरीके के फाइनलाइज करना सिखाए जाएंगे कि आपका एक ऐसा नेम हो जो यूनिक हो, उसके ऊपर आप हर चीज़ बेचें। कल को अगर आप शिफ्ट होना चाह रहे हैं किसी स्पेसिफिक के ऊपर तब भी मसला ना हो, अगर आप किसी वन प्रोडक्ट के ऊपर शिफ्ट होना चाह रहे हैं तब भी कोई मसला ना हो, ठीक है।
अब यहाँ पे कीहो देख लो, कीहो स्टोर है, कीहो जो मर्जी बेचे, कोई मसला मसाइल वाली बात नहीं, जूते बेचे कोई इशू नहीं होगा। डाइवर्सिटी को देख लो, डाइवर्सिटी जो मर्जी बेचे, घड़ियाँ बेचे, जूते बेचे, कोई मसला नहीं होगा, लेकिन यहाँ पे आपको मसला आ जाएगा, ठीक है। तो इसलिए आपके पास कोई आइडिया नहीं है, आपको हर निश का जो पोटेंशियल है वो बताया जाएगा, लेकिन स्टिल आप कंफ्यूज हैं तो आप जनरल स्टोर के ऊपर चले जाएं एक यूनिक नेम के साथ। कल को शिफ्ट होना चाह रहे हैं किसी और चीज़ के ऊपर तो मसले मसाइल वाली बात नहीं है, लेकिन स्टार्टिंग में हम आपको रिकमेंड निच स्टोर और जनरल स्टोर ही करेंगे। अगर आप कहना कहते हैं कि मैंने वुमेन की निश के अंदर जाना है तो निश स्पेसिफिक हो जाए, आप निश के अंदर चले जाएं। आप अगर कहते हैं नहीं मुझे मेंस का भी नहीं पता, मुझे वुमेन्स का भी नहीं पता, मैंने रंग बिरंगी प्रोडक्ट बेचनी है, तो आप कर सकते हैं। अब देखिए सिंपल सा मैं आपको एक डिफरेंस बताता हूँ। जब आप जनरल स्टोर के ऊपर जा रहे होते हैं तो आपका माइंडसेट थोड़ा सा जो है वो चाइनीज़ प्रोडक्ट के ऊपर ही खेल रहा होता है, क्योंकि जाहिर सी बात है हमारे पास स्टार्टिंग में चाइनीज़ प्रोडक्ट ही बचेंगी आ, उसको स्टार्ट लेने के लिए, क्योंकि चाइनीज़ प्रोडक्ट एक तो ट्रेंडिंग प्रोडक्ट्स होती हैं और उसके साथ साथ उसका जो आ, जब आप उसको इंट्रोड्यूस करते हैं, एड्स लगाते हैं, तो उसका पोटेंशियल बायर जो है वो ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू अगर आप कोई बैग्स बेच रहे हैं, बेल्ट्स बेच रहे हैं, वॉलेट्स बेच रहे हैं, कुछ भी चीज़ें बेच रहे हैं, उससे ज़्यादा उसका पोटेंशियल बायर उसमें ऑर्डर आने के चांसेस ज़्यादा हैं। लेकिन वो कभी भी लॉन्ग टर्म नहीं है। मैं आपको ये पहले बता दूं, अगर आप जनरल स्टोर बनाते हैं या निच स्पेसिफिक भी बनाते हैं और उसके ऊपर आप चाइनीज़ प्रोडक्ट डालते हैं तो चाइनीज़ प्रोडक्ट हद से ज़्यादा आपकी दस दिन पंद्रह दिन उसमें कोई कॉम्पिटिशन आ गया तो फिर आप मार खा जाएंगे। जाहिर सी बात है पाकिस्तानियों की नेचर एक ऐसी है कि आप इक्कीस सौ रुपये की प्रोडक्ट बेच रहे हैं और एक आपका competitor दो हज़ार पचास रुपये की बेच रहा है, तो आपका competitor उसके पास चला जाएगा, मतलब कि जो आपका बायर है वो उसके पास चला जाएगा, आपसे नहीं लेगा, ठीक है। रीज़न ये है कि हमारे पाकिस्तानी लोग जो हैं वो पचास साठ रुपए के पीछे अपना ईमान बेच देते हैं। रीज़न यही है, मैं सिंपल सी बात करूंगा, खरी बात करूंगा आपको, ये होता है। बीस रुपए भी सस्ती कहीं चीज़ मिलेगी एक बंदे को तो वो उस ऑर्डर के लिए दस दिन पंद्रह दिन वेट कर लेगा, लेकिन वो लेगा उस दस पंद्रह रुपए वाली सस्ती प्रोडक्ट वेबसाइट से, ठीक है। लेकिन लेडीज़ का ऐसा नहीं है। लेडीज़ के साथ हमने ये चीज़ भी ऑब्जर्व की है कि अगर हम एक प्रोडक्ट पच्चीस सौ रुपये की बेच रहे हैं ना, ठीक है, और लेडीज़ की वो प्रोडक्ट है और हमने सेल लगा दिया कि भाई हमारे पास सिर्फ जो है वो रात तक सेल ख़त्म हो जाएगी, तो हमने उसका फ़ायदा इस तरीके से भी उठाया हुआ है कि हमने पच्चीस सौ रुपये को पैंतीस सौ रुपये भी कर दिया है। लाइक वो पच्चीस सौ को हमने लिटरली हज़ार रुपये और बढ़ा के पैंतीस सौ रुपये किया और ये बोला कि हमारी रात को सेल ख़त्म हो जाएगी। लड़कियों ने फिर भी वो बाय किया। अब आप खुद सोच लें कि भाई कहाँ पे आपको पोटेंशियल देखने को मिलेगा। मैं ये नहीं कह रहा कि भाई मेंस की प्रोडक्ट नहीं बिकती, बिकती हैं, उसके अंदर भी पोटेंशियल है, लेकिन इस वक्त जो डिलीवरी रेशो है, ऑर्डर रेशो, सारी चीज़ें जो है वो लेडीज़ की प्रोडक्ट की ज़्यादा हैं, ठीक है।
अब बात आ जाती है जब हम डोमेन्स की बात कर ही रहे हैं तो डोमेन्स आपके पास हम सिर्फ दो या तीन ही जो है वो आपको फाइनलाइज करना बताएंगे, ठीक है। लाइक फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी मेन प्रायोरिटी होनी चाहिए डॉट कॉम की डोमेन, ठीक है। मैं यहाँ पे इसको फर्स्ट लिख देता हूँ। आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी हमेशा डॉट कॉम की डोमेन होनी चाहिए। नेम रिसर्च अभी आपको बताते हैं। सेकंड नंबर पे अगर आपको डॉट कॉम की डोमेन नहीं मिल रही, आप कहते हैं कि नहीं मुझे नेम पसंद आ रहा है, तो आप उसके अंदर डॉट को की डोमेन बाय कर सकते हैं, ठीक है। ये उनके लिए है जो कि इंटरनेशनल जाना चाह रहे हैं या Pakistan के अंदर भी करना चाह रहे हैं, ठीक है। Pakistan के अंदर भी ब्रांड चल रहे हैं और अच्छे ब्रांड चल रहे हैं, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ टिफमो डॉट को, ये अभी रिसेंटली जो है वो एक परफ्यूम ब्रांड स्टार्ट हुआ है, डॉट को की डोमेन जो यूज कर रहा है, ठीक है। तो ये नहीं कि भाई आप स्टक हो जाए कि यार डॉट को की डोमेन क्यों चलेगी, डॉट को की डोमेन से मुराद डॉट कंपनी, ठीक है। तो डॉट को की सॉरी डॉट कॉर्पोरेशन, ठीक है, मतलब कि सीओ से मुराद कॉर्पोरेशन होता है, डॉट कॉम से मुराद जो होता है वो कंपनी होता है। अब इंटरनेशनल लेवल के ऊपर आप जा रहे हैं, ठीक है, तो आपने फोकस करना है हमेशा डॉट कॉम की डोमेन के ऊपर। डॉट कॉम नहीं मिल रही तो आप डॉट को के ऊपर जा सकते हैं, और Pakistan के अंदर भी आपकी प्रायोरिटी ये होनी चाहिए। अब Pakistan के अंदर कई लोग कहते हैं कि यार डॉट कॉम नहीं मिल रही तो हम डॉट पी के ले लें, तो आप ये चीज़ कर सकते हैं, आपके पास ये भी ऑप्शन है, ठीक है। डॉट पी के मतलब कि Pakistan को रिप्रेजेंट कर रही है वो डोमेन। इसके अलावा जो इस तरीके की डोमेन्स होती है ना, डॉट स्टोर, डॉट शॉप, पता नहीं क्या क्या फलाना शॉप, पता नहीं अजीब अजीब से पाकिस्तानी नेम रखते हैं, मुझे समझ नहीं आती कि भाई डोमेन आपकी एक मेन चीज़ है जो इसने आपके ब्रांड को लॉन्ग टर्म के ऊपर रिप्रेजेंट करना है, ठीक है। अब कल को आप कहते हैं आपकी किस्मत के अंदर अल्लाह ताला ने क्या लिखा है वो आपको नहीं आइडिया कि आपका ब्रांड कहाँ से कहाँ चला जाए। कल को आप ग्लोबली जाना चाह रहे हैं, अपनी एक ऑनलाइन प्रेजेंस क्रिएट करना चाह रहे हैं, तो आप किस तरीके से करेंगे? आप डॉट शॉप के साथ जाएंगे, डॉट स्टोर के साथ जाएंगे। गोरा कभी भी जो इस तरीके के स्टोर्स हैं उसके ऊपर बहुत कम ट्रस्ट करता है, वो नहीं बाय करता है ऐसे स्टोर से, उसको स्कैमी लुक देते हैं। डॉट कॉम की डोमेन एक प्रीमियम लुक देती है, डॉट को की डोमेन एक प्रीमियम लुक देती है। Pakistan के अंदर अगर आप ब्रांड रन करना चाह रहे हैं तो डॉट पी के भी आप चला सकते हैं, या एक और ऑप्शन आती है आपके पास डॉट कॉम डॉट पी के की, ठीक है। Pakistan के बड़े ब्रांड्स लाइक मैं आउटफिटर्स की बात करूं, outfitters dot com dot P K use कर रहा है, ठीक है। मैं ब्रेकआउट की बात करूं, ब्रेकआउट जो है वो dot com dot P K use कर रहा है, मतलब कि मोस्टली Pakistan के अंदर जो बड़े ब्रांड्स हैं वो डॉट कॉम डॉट पी के के ऊपर चल रहे हैं। अगर आपको डॉट कॉम नहीं मिल रही और आप कहते हैं कि भाई मैं सिर्फ Pakistan के अंदर बिजनेस करना है, ठीक है, तो आप डॉट पी के या डॉट कॉम डॉट पी के के ऊपर जो है वो जा सकते हैं, लेकिन फर्स्ट प्रायोरिटी रखें हमेशा अपनी डॉट कॉम की। अब डॉट कॉम की डोमेन जो है वो जाहिर सी बात है जैसे जैसे जो दुनिया है डिजिटल होती जा रही है, तो हर कोई बंदा अपना ब्रांड, अपने हर चीज़ जो है वेबसाइट्स, बिजनेस अपना रजिस्टर करने की कोशिश कर रहा है, तो वो उसकी ऑनलाइन प्रेजेंस बनाता है। तो ऑनलाइन प्रेजेंस के लिए वो डॉट कॉम डोमेन को फर्स्ट प्रायोरिटी के ऊपर रखता है, तो इसलिए हर कोई कीवर्ड जो है वो डॉट कॉम के अंदर अवेलेबल नहीं होता, ठीक है। तो इसलिए फिर आप सेकंड ऑप्शन जो है वो डॉट को रख सकते हैं। अगर आप कहते हैं कि नहीं मैंने पूरी ज़िंदगी पाकिस्तान के अंदर काम करना है, तो उसके अंदर आप डॉट पी के या डॉट कॉम डॉट पी के के ऊपर जा सकते हैं। अब अगर आप डॉट कॉम डॉट पी के के ऊपर जा रहे हैं वो तब जाएं जब आप स्पेसिफिक हों कि यार मैंने पाकिस्तान के अंदर ही रहना है, मैं पाकिस्तान के अंदर ही काम करूंगा। लेकिन आप कहते हैं कि यार मैंने मैंने थोड़ा टाइम के लिए एक्सपीरियंस लेना है, मैं पाकिस्तानी मार्केट को कैप्चर करना चाह रहा हूँ, जब मेरे पास पैसा आ जाए तो मैं इसी डोमेन को शिफ्ट करना चाह रहा हूँ, क्योंकि मेरा स्टोर बना होगा, मैं मेहनत दोबारा से नहीं करूँगा, ठीक है, और मेरे अंदर इसके अंदर ऑडियंसेस जमा होंगी, तो मुझे कुछ ना कुछ बेनिफिट दे जाएगी उससे लुक लाइक बनाने में और उस जैसी ऑडियंस ग्रैब करने में, तो फिर आप डॉट कॉम ही रहें, आप डॉट कॉम पे ही रखें, क्योंकि डॉट कॉम पे ये होगा कि आप ग्लोबली जा सकते हैं, आप डॉट कॉम डॉट पी के या डॉट पी के के साथ ग्लोबली नहीं जा सकते। यूएई के अंदर वैसे ही बंदा जब पीके देखेगा तो वो वैसे ही भाग जाएगा, क्योंकि पाकिस्तानियों ने यूएई की मार्केट या गल्फ मार्केट में अपना नेम जो है वो इतना ज़्यादा ख़राब किया हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ है आपके पास, ठीक है। ये दो नेम्स आपने कभी नहीं बाय करने। और कई लोग ऐसी डोमेन्स बाय करते हैं, लाइक मैं कहता हूँ यार टेम्फा है, ठीक है, तो लोगों लोगों को जब डोमेन मिल भी रही होगी ना टेम्फा डॉट पी के की या टेम्फा डॉट कॉम की, लोग क्या करेंगे, आगे टेम्फा स्टोर लगा देंगे, टेम्फा पी के डॉट कॉम लगा देंगे। लाइक वो इस तरीके पता नहीं क्यों करते हैं, मुझे समझ नहीं आती। आपकी सारी जो ब्रांड की जो एक इमेज है उसका बेड़ा गर्क हो जाता है, ये कभी नहीं करते आप, ठीक है। क्लियर है, समझ आ रही है आप लोगों को?
जी सर आ रही है।
जी राफी भाई समझ आ।
ठीक है। अब फर्स्ट ऑफ ऑल हम चलते हैं नेम, ठीक है।
जी जी राफी भाई।
अब फर्स्ट ऑफ ऑल हम चलते हैं, जो हम लास्ट थिंग आज के सेशन के अंदर डिस्कवर कर रहे हैं वो ये है कि हम नेम्स के ऊपर बात करेंगे कि नेम्स हमने किस तरीके से फाइनलाइज करें, और नेम्स आप में से कोई भी बंदा अपने तौर पर डिसाइड नहीं करेगा। मैं आपने जो भी नेम्स डिसाइड करने हैं वो मुझे पर्सनली आप सेंड करेंगे, मैं उसमें से अप्रूवल दूंगा कि ये नेम आपका अच्छा है, ठीक है। नेम आप खुद नहीं रख सकते, तो वो अप्रूवल आपको हमसे ही लेना पड़ेगा इसके अंदर। अच्छा, अब इसके अंदर एक वेबसाइट आती है, स्टार्ट करते हैं इसको नेमलिक्स के नाम से। लाइक नेमलिक्स जो है वो एक एआई टूल है, एक एआई वेबसाइट है जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू जो है वो आपको नेम्स वगैरह जो है वो जनरेट करके देती है। अब आपके माइंड के अंदर कोई नीच है, स्पेसिफिक नीच के ऊपर आप जाना चाह रहे हैं, तो आप उसके अंदर उसके कीवर्ड्स वगैरह यहाँ पे डाल सकते हैं। या अगर आप कहते हैं कि नहीं भाई मैंने ब्रॉड जाना है, तो आप मल्टीपल कीवर्ड्स वगैरह डाल सकते हैं। अब मैं पहले बात करता हूँ कि आपके माइंड के अंदर कोई स्पेसिफिक नीच है, आप कहते हैं मैंने वो चीज़ बेचनी है, तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। मैं यहाँ पे कहता हूँ कि भाई मैं शूज़ के अंदर जाना चाहता हूँ, तो आप शूज़ के जो रिलेटिव कीवर्ड्स हैं, शूज़ के अंदर क्या आ जाता है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास शूज़ आ जाता है, आपके पास हील्स आ जाता है। आपको नहीं पता लग रहा तो आप आएँ यहाँ पे चैट जीपीटी ओपन करें। चैट जीपीटी मेरे ख्याल से आप लोगों ने सारों ने यूज़ करना सीखा होगा।
तो बहुत ईजी चीज़ है, आपको भी पता है ये एक एआई टूल है, ठीक है। I need some keywords related to shoes like heels, sole, etc, ठीक है, इसको बता दें। Suggest me five to ten keywords like this, ठीक है। आप उसने आपको जो नेम्स हैं वो दे दिए, ये नेम जो है वो आप यहाँ पे जाके अपने माइंड के अंदर आपके नेम्स हैं वो आप कर सकते हैं, ठीक है, या फिर आप यूं कर सकते हैं यहीं पे डाल दें। मैं यहाँ पे ती, तीन चार अपने तौर पे जो है वो डाल देता हूँ, हील्स, सोल, लोफर्स भी बीच में आ जाते हैं, ठीक है, बीच में बूट्स भी आ जाते हैं, मैं अपने तौर पे डाल रहा हूँ यहाँ पे, और इसमें स्नीकर्स भी आ जाते हैं। लाइक मैं एक पूरा जो है वो शूज़ की कैटेगरी से रिलेटेड ब्रांड बनाना चाह रहा हूँ, ये भी आ जाता है इसमें, ठीक है। और चलें चार पांच कीवर्ड्स इनफ है। इसको सिर्फ जस्ट आपने एक किक स्टार्ट देना है, तो किक स्टार्ट देने के लिए दो तीन कीवर्ड्स भी इनफ होंगे, ठीक है, लेकिन आप चार पांच डाल दें तो ज़्यादा स्पेसिफिक वो हो जाएगा। मैं जनरेट के ऊपर क्लिक करता हूँ, मेरे पास नेम स्टाइल आ जाता है कि भाई मुझे किस तरीके के नेम स्टाइल चाहिए। यहाँ पे आपके पास ऑल स्टाइल्स हैं, लाइक ऑटो के ऊपर जाते हैं तो ये सारे नेम्स के जो स्टाइल्स हैं वो आपको जनरेट करके दे देगा। Evocative words like Red Bull, Forever 21 जैसे भी आपको दिखा रहा है, कंपाउंड वर्ड्स जैसे भी दिखा रहा है, जैसे फेडेक्स या माइक्रोसॉफ्ट होता है, non non English words like Toyota, Audi जैसे, ठीक है, जिसका कोई मीनिंग एग्जिस्ट ही नहीं करता, ठीक है। Brandable names like Google, Rolex हो गया। Short phrase word, short phrase ये होता है कि वो दो या तीन वर्ड्स का जो नेम है वो आपको एक निकाल के दे देगा, ठीक है। अल्टरनेट स्पेलिंग लाइक जहाँ पे के है वहाँ पे सी लिख देगा, जहाँ पे सी है वहाँ पे के लिख देगा, जहाँ पे आई है वहाँ पे वाई लिख देगा, तो वो अल्टरनेट स्पेलिंग के ऊपर चला जाएगा। रियल वर्ड्स जो कि रियल लाइफ में एग्जिस्ट करते हैं, अमेजोन, एप्पल, ऑरेंज, जितने भी जो आपके पास रियल लाइफ में वर्ड्स एग्जिस्ट करते हैं इसके अंदर। अब हमारा जो मेन फोकस होगा वो सबसे पहला होगा नॉन इंग्लिश वर्ड्स के ऊपर, कि हमने एक ऐसे वर्ड्स निकालना है जिसका कोई सर पैर नहीं है, ठीक है, ताकि कल को हम मल्टीपल नीचेस के ऊपर भी खेलना चाहें ना तो हम खेल सकते हैं। अब मैं आपको बात करता हूँ, Pakistan के अंदर एक ब्रांड है चारकोल, ठीक है, आपने उसके सूट्स वगैरह बाय किए होंगे। चारकोल का क्या मीनिंग बनता है? कोयला, ठीक है, कोई इसको जस्टिफाई कर रहा है? इंजन, इंजन से आपने मेरे ख्याल से शर्ट्स पैंट्स वगैरह बाय की होंगी, कोई इस पर स्पेसिफिक मीनिंग बन रहा है? नहीं बन रहा, ठीक है। वो इंजन बन रहा है कि भाई कि हाँ भी कोई गाड़ी का इंजन है, लेकिन वो एक यूनिक नेम है, ठीक है। आप तीसरी तीसरे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कुगार की, ठीक है, जो कुगार जेंट्स का ब्रांड है, जो लेडीज़ की प्रोडक्ट्स भी सेल कर रहा है, कोई आप उसका सर पैर बन रहा है? नहीं बन रहा, ठीक है, हालांकि वो एक जो, जो है वो जानवर का नाम है। तो इसलिए कह रहे हैं कि भाई आपने कुछ इस तरीके के नेम्स दुनिया में देख लें, बड़े लेवल के ऊपर नाइकी हो गया, एडिडास हो गया, पूमा हो गया, रीबुक हो गया, इनके कोई मीनिंग एग्जिस्ट नहीं करते। पूमा चलो एक ब्रांड ऐसा है कि चलो वो एक जो शेर की नस्ल से जो है वो इंस्पायर्ड है, लेकिन कोशिश आपकी ये होनी चाहिए जैसे कोई इसके ऊपर एग्जिस्ट ही ना कर रहा हो, कोई इसका मीनिंग एग्जिस्ट ही ना कर रहा हो, उसके ऊपर आप जो मर्जी बेचें।
नॉन इंग्लिश वर्ड्स के ऊपर मैं आता हूँ, ठीक है, मैं नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ और मेरे पास रैंडमनेस आ रही है कि भाई मुझे किस तरीके के रैंडम नेम्स चाहिए। लेस रैंडम चाहिए। लेस रैंडम ये होगा कि जब आपने नेम्स के अंदर कुछ नेम्स दिए हैं ना, तो वो उससे रिलेटेड नेम्स आपको निकाल के दे रहा होगा। हमने मीडियम या हाई के ऊपर रखना है। मैं मेरे केस के अंदर हमेशा मैं मीडियम के ऊपर ही सर्च करता हूँ। इसके अंदर आपको थोड़े से बैलेंस्ड और क्रिएटिव रिजल्ट्स देता है। नेक्स्ट के ऊपर आ जाता हूँ, ठीक है, वही पीछे वाले कीवर्ड्स जो थे वो आपने यहाँ पे डाले हुए हैं और नीचे आपसे डिस्क्रिप्शन पूछता है। ये एक एआई टूल है, जैसे आपने चैट जीपीटी को कमांड देते हैं, ये आप इसी को वैसे ही कमांड दे रहे हैं, इसको आप अपनी बिजनेस डिस्क्रिप्शन बता रहे हैं। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है, I am making an e commerce store related to shoes category, ठीक है। आपने इसको जस्ट एक कमांड दे दी कि भाई मैं ये स्टोर बना रहा हूँ रिलेटेड टू शूज कैटेगरी, ठीक है। ऊपर उसने कीवर्ड के थ्रू डिटेक्ट कर लेना कि अच्छा इसका जो आइडिया है वो ये है, और नीचे एक बटन आ रहा है चेक डोमेन्स का, इसको आपने ऑन रखना है, इसको आपने बंद नहीं रखना, इसको एज इट इज आपने रहने देना है। करेगा क्या अभी बताता हूँ आपको। अच्छा, अब देखें आपके सामने ये नेम्स कुछ निकल के आ गए। अब जो आपका माइंड सोच ही नहीं सकता कि यार मैं कोई नेम्स डिसाइड करना चाह रहा हूँ, तो वो आपको ये एक एआई टूल ने वो चीज़ कर दी। आप चैट जीपीटी के थ्रू भी इतने ज़्यादा नेम्स जो हैं वो नहीं निकाल सकते। सेकेंडली यहाँ पे आप देखें कि आपके सामने मल्टीपल नेम्स जो है वो आ रहे हैं। अब यहाँ पे आपको कुछ नेम्स के आगे जो है वो टिक मार्क नजर आ रहा होगा। ये देखें, जिसको मैंने बटन ऑन रखा था चेक डोमेन्स का, वो ये वाला बटन है। इससे होता क्या है, ये चेक डोमेन्स अगर आप ऑन रखते हैं तो आपके पास ये बता देगा कि ये आपके पास डॉट कॉम में अवेलेबल है। लाइक ये डोमेन डॉट कॉम में अवेलेबल है, ये वाली डोमेन जो है वो डॉट कॉम में अवेलेबल है। नीचे आते हैं तो ये वाली डोमेन डॉट कॉम में अवेलेबल है, ये वाली डोमेन डॉट कॉम में अवेलेबल है, बाकी डोमेन जो है वो रजिस्टर्ड है, ठीक है। अब देखें, अब आपके सामने मल्टीपल नेम्स आ गए, ठीक है। अब यहाँ से आपको कोई एक ऐसा नेम पसंद आ रहा है और आप कहते हैं कि नहीं यार इसकी डॉट कॉम में तो डोमेन अवेलेबल नहीं है, वाई नॉट मैं इसको जो है वो डॉट कॉम में सर्च कर लूँ, ठीक है, या फिर मैं इसको सर्च कर लूँ डॉट पी के में कि यार मुझे नेम पसंद आ गए, मेरी सुई अड़ गई है, मुझे डॉट कॉम नहीं चाहिए, मुझे डॉट कॉम मिलती है, डॉट पी के मिलती है, मैं उससे गुजारा कर लूँगा। डॉट पी के तब आप गुजारा करेंगे जब आपने पाकिस्तान में ही सारी ज़िंदगी जो है वो स्टोर चलाना है, या फिर आप डॉट को तब डिसाइड करेंगे कि यार मैं पाकिस्तान में चला रहा हूँ, थोड़े टाइम के बाद मैं इसको इंटरनेशनल शिफ्ट करना चाहूँ तो मसला नहीं होगा, ठीक है। तो डॉट पी के के लिए आपने क्या करना है, डोमेन डॉट पी के इस वक्त सबसे बेस्ट है। बाकी वेबसाइट के ऊपर जाना चाहते हैं अपनी मर्जी से जाएं, लेकिन मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि होस्टिंगर डॉट पी के या मेरे ख्याल से होस्टर डॉट पी के ऐसे कुछ वेबसाइट्स हैं जो कि आपको सस्ती डोमेन्स दे देती हैं, लेकिन सस्ते के चक्करों में आप अपनी सर्विस का नुकसान कर बैठते हैं, तो वो चीज़ से आप गुरेज करें। मैं अब यहाँ पे कहता हूँ कि मुझे एक नेम पसंद आया है, आ, चलो एक मैं कोई भी नेम आपको कह देता हूँ, कॉलजी, ठीक है, मुझे एक नेम पसंद आ रहा है कॉलजी के नाम से, चेक मार्क नहीं लगा हुआ। मैं कहता हूँ यार इसकी डोमेन डॉट कॉम में अवेलेबल ही नहीं है, तो वाई नॉट मैं Pakistan के अंदर ब्रांड रन करना है तो मुझे डोमेन नेम पसंद आ रहा है तो मैं इसको यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ। क्या नाम है, C A L Z E, C A L Z E, ठीक है। मैं यहाँ पे इसको सर्च करता हूँ, गो के ऊपर क्लिक करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखें मेरे सामने डोमेन नेम मिल गया कालजी डॉट पी के इज अवेलेबल, ठीक है। अब मैं अगर जाना चाहूँ तो डोमेन नेम एक अच्छा बन रहा है, मैं इसके अंदर जा सकता हूँ। ये तब आपने करना है जब आप निच स्पेसिफिक होना चाह रहे हैं कि यार मैं जूतों के अंदर ही जाना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो आप इससे रिलेटेड जैसे Pakistan के अंदर मेरे ख्याल से इससे रिलेटेड जो है वो कालजी से रिलेटेड एक ब्रांड है, काल्ज या पता नहीं क्या है, जो कि जूतों के नीचे के ऊपर काम कर रहा है। अब यहाँ पे देखें डॉट कॉम नहीं अवेलेबल थी, इसने यहाँ पे भी बता दिया कि डॉट कॉम यहाँ पे भी अनअवेलेबल है, ठीक है। डॉट पी के अवेलेबल है, dot com dot P K available है, डॉट ओ आर जी अवेलेबल है इसके अंदर, ठीक है। बाकी डोमेन्स अवेलेबल नहीं है। अब आप कहते हैं कि यार नहीं, मैंने डॉट पी के नहीं सर्च करना, मुझे डॉट को चाहिए, मैं कल को Pakistan के अंदर जूतों का ब्रांड रन करके फिर उसको मैं इंटरनेशनली लेके जाना चाह रहा हूँ, तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आ जाता हूँ नेम चीप, ठीक है। नेम चीप आपको मैं ज़्यादा रिकमेंड करूँगा, गो डैडी भी से करना चाहें तो आप कर सकते हैं, लेकिन मेरी जो प्रेफरेंस होती है वो नेम चीप होती है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ कॉलजी डॉट को, मुझे अब चाहिए कालजी डॉट को से रिलेटेड डोमेन, ठीक है। मेरे पास अवेलेबल है कालजी डॉट को भी पड़ी है इस वक्त। यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन करेंसी आ रही है तो मैं इसको यूएस डॉलर में शिफ्ट कर लेता हूँ। तो कालजी डॉट को मुझे पड़ी है टेन पॉइंट नाइन एट डॉलर्स में मुझे मिल रही है यहाँ पे, जिसके ऊपर मुझे सिक्सटी थ्री परसेंट ऑफ भी जो है वो देखने को मिल रहा है। तो सिंपल इज दैट, कोई मसले मसाइल वाली बात नहीं है। डॉट पी के पसंद आ रही है, आप स्टक हो गए हैं डॉट पी के के ऊपर, तो आप डॉट पी के जो है वो यहाँ से बाय कर सकते हैं डोमेन डॉट पी के से, ठीक है। और डोमेन कैसे बाय करनी है वो आपकी वीडियोस जो आपके पास जो सेशंस हैं उसके अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे कि आपने किस तरीके से बाय करनी है। ये तो बात होगी चलो कि आपने डॉट कॉम नहीं मिल रही आपको तो आप डॉट को या डॉट पी के के ऊपर जा सकते हैं। अब बात करते हैं कि आपको नेम्स किस तरीके के फाइनलाइज कर रहे हैं। नेम्स आपके इस तरीके के होने चाहिए जो कि सिंगल वर्ड के हों। कोशिश आपकी ये हो कि सिंगल वर्ड हो, जैसे मैंने कालजी निकाला, ठीक है, इस तरीके के नेम्स हों, ठीक है, लाइक ज़्यादा बड़े नेम्स ना हो, कोशिश ये करनी चाहिए आपके, ठीक है ना। और आपको ये जो टूल है ये ख़त्म नहीं होगा, आप इसको स्क्रॉल करते जाएंगे, जितना नीचे स्क्रॉल करेंगे ये जाता जाएगा, ये ख़त्म नहीं होगा। तो इसलिए आपकी नेम रिसर्च जो आप कर रहे हैं एटलीस्ट आपने तीन से चार दिन देने हैं। ब्रांड हर कोई बंदा बिल्ड कर सकता है, पैसा जिसके पास है वो बिल्ड कर सकता है, लेकिन आपका ब्रांड जो कल को दुनिया के सामने जाना जाएगा वो किस नेम से जाना जाएगा वो आप यहाँ पे डिसाइड करेंगे। तो अब आप खुद सोच लें कि कल को मेरा ये नेम, अगर मैं कोई नेम फाइनलाइज कर रहा हूँ तो कल को मेरा इसका बिल बोर्ड लगा होगा या टीवी पे कमर्शियल चल रहा होगा, कोई पता नहीं आप कहाँ तक जाते हैं। अगर चल रहा होगा तो अच्छा लगेगा, मैं एज अ कंज्यूमर इस ब्रांड को देखूं तो ये मुझे नेम पसंद आएगा, ठीक है, मैं इसे बाय करना पसंद करूंगा। आपने ये चीज़ रख के सोचनी है, ठीक है, ना सिर्फ आपने नेम से जान छुड़ानी है, क्योंकि आपको नेम एक ही बार डिसाइड करना है, क्योंकि उसका डेटा जब आप फेसबुक के ऊपर यूज करेंगे तो आपका डेटा वो पूरा लाइफ टाइम के लिए काम आएगा आपके पास, ठीक है। इस तरीके से आपने करना है। अब ये हो गया था स्पेसिफिक कि आप एक नीच के अंदर जाना चाह रहे हैं, तो आप नीच से रिलेटेड कीवर्ड्स लिख दिए। अब आप कहते हैं कि नहीं, मैंने एक स्पेसिफिक नीच, मैंने स्पेसिफिक नीच के ऊपर नहीं जाना, मैं यहाँ पे मल्टीपल नीचेस के ऊपर जाना चाह रहा हूँ। तो आप यहाँ पे वापस आएंगे, ब्रांड इन्फो के ऊपर क्लिक करेंगे, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, मल्टीपल कीवर्ड्स दे दूंगा मैं इसको, मैं यहाँ पे दे देता हूँ। जी नुमान पूछें आप।
राफे भाई मुझे हॉस्पिटल जाना है तो मैं लाइक वो सुन लूँगा रिकॉर्डिंग।
जी जी चलें, बस ये वैसे भी लास्ट ही है, इसके बाद खत्म हो रहा है, बस पाँच दो हार्डली टू थ्री मिनट्स का है बस, ठीक है।
ओके।
चलें, शूज़, टेक, वॉचेस, परफ्यूम्स, मैं यहाँ पे एक और लिख लेता हूँ, लाइक यूँ कह सकते हैं कि किचन लिख देता हूँ, ठीक है, मैं किचन के अंदर भी जाना चाह रहा हूँ, मतलब कि मैं एक जनरल स्टोर जो है वो चलाना चाह रहा हूँ। शूज़, टाइज, वॉलेट्स, मतलब कि जितने भी आप कैटेगरीज के अंदर जाना चाह रहे हैं और आपका दिल है कि मैं जनरल स्टोर बना लूँ और मैं उससे रिलेटेड नेम जो है वो फाइनलाइज कर लूँ, तो आप कर सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। तो मैंने ये लिख लिया, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ I am making e-commerce store related to general category in which I will sell, जो नेम आपने ऊपर लिखे हैं, ठीक है, आ, वही आप लिखते नीचे और लिखते हैं कि in which I will sell items like shoes, tech, watches, जो भी आपने ऊपर नेम दिया वो आपने कर लिया और इसको आपने कर दिया जनरेट के ऊपर। सेम वही प्रोसेस है, कोई मुश्किल काम नहीं है इसके अंदर, ठीक है। अब यहाँ पे देखें, आपको उसने मल्टीपल नेम्स जनरेट करते हुए उसने जो है वो आपको कुछ नेम्स दे दिए। अब आप स्पेसिफिक होना चाह रहे हैं कि यार मुझे नहीं इससे रिलेटेड चाहिए, तो वो आप उसमें कर सकते हैं। लाइक यहाँ पे देखें वॉल्ट डीजी, ठीक है, मुझे अच्छा नेम लग रहा है, उस पर चेक मार्क भी लगा हुआ है, मतलब कि डॉट कॉम के अंदर भी अवेलेबल है, ठीक है। अब आपको डॉट कॉम के अंदर नहीं मिल रही तो आप उस नेम को पसंद आ रहा है आपको नेम, ठीक है, यूनिक नेम है, तो आप उसको नेम चीप के ऊपर डॉट को के ऊपर जाके सर्च कर सकते हैं या डोमेन डॉट पी के ऊपर जाके जो है वो इस तरीके से सर्च कर सकते हैं। कोशिश ये होनी चाहिए कि आपका सिंगल वर्ड, जैसे लुआ है, सिंगल वर्ड डोमेन होनी चाहिए आपकी, इससे ज़्यादा आपने मतलब कि कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स के अंदर नहीं जाना आपने, ठीक है, क्लियर है।
जी जी राफी भाई क्लियर है।
बस चलें ठीक है, बस यही था। अब नेम रिसर्च जो है वो आपके लिए नेक्स्ट वीक तक के लिए टास्क यही है कि आप नेक्स्ट वीक जब सेशन स्टार्ट होने से पहले जब हम नीचे के ऊपर डिस्कशन करें और बाकी चीज़ों के ऊपर डिस्कशन करें, उससे पहले आप लोग जो है वो अपना नेम जो है वो फाइनलाइज करें, कुछ 10-15 कीवर्ड्स निकालें और मुझे
तो राफी भाई फिर हम फिर सबसे पहले सबसे पहले अपनी नीच सेलेक्ट करेंगे, फिर ही नेम डोमेन से सिलेक्ट करेंगे ना?
देखें ये अभी सिर्फ रिसर्च है, अभी आप अपने तौर पर रिसर्च तो करें। अभी मैं करना चाहता तो पहले मैं कर देता, ठीक है, नीचे मैं पहले बता देता, लेकिन वो मैंने अभी नेक्स्ट के लिए इसलिए रखी हुई है कि आपको देखना चाह रहा हूँ, ऑब्जर्व करना चाह रहा हूँ कि आपकी जो नेम या ब्रांड बनाने की सेंस है वो किस हद तक है, ठीक है,
जी ठीक। जी जी। जी जी ठीक है।
ठीक है ना। तो बस यही था आज का सेशन।
अब नेक्स्ट क्लास तक हमने नेम नेम देखना है, शूज के शूज के रिलेटेड ही देखना है।
हाँ नहीं नहीं नहीं, आप मल्टीपल नीचे से रिलेटेड देखें और आपको देखें कौन से पसंद आ रहे हैं। कल को जब आप नीच फाइनलाइज करते हैं तो आपको पता लगे कि यार अच्छा यार ये नेम मैंने देखा था, मुझे नेम अच्छा लग रहा था, ठीक है ना। अगर आप यहीं पे इसको
जी, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट नीचेस डिफरेंट नीचेस के मुतल्लिक।
हाँ डिफरेंट नीचेस के मुतालिक, या अगर आपके माइंड के अंदर कोई नीच है तो आप उसके अंदर कर सकते हैं। कोई नेम पसंद आ रहा है तो उसको यहाँ पे इस तरीके से हार्ट बना के रख सकते हैं। तो कल को जब भी आप इस वेबसाइट के ऊपर आएंगे तो यहाँ पे सेव्ड के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है वो ये जितने भी नेम्स आपने सेव किए होंगे वो सामने आ जाएंगे, ठीक है।
जी जी ठीक हो।
चलें बस ठीक है, फिर आज का सेशन यहीं तक था।
जी बहुत शुक्रिया।
इंशाल्लाह आप लोगों से मुलाकात होती है नेक्स्ट सेशन के अंदर, ठीक है।
जी इंशाल्लाह जरूर।
चलें ओके, अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफ़िज़।